हल हल हल. पाण्याची बॉटल. हॅलो हॅलो. अरे श्री, श्री, अरे तुलाच आवाज देतोय. हे काय इथे स्क्रीनवर आलं नाही ना? इकडे इकडे स्प्लिटर बंद आहे का?
केबल चेंज केलेलं.
अरे असं करत जाऊ नको भाऊ. हां हां, आता आलं स्विच. कोणता असतो इकडे? कुठला असतो?
हा लावतो सर, आम्ही लावतो सर.
हो.
Good morning, good morning, good morning everyone. उम्मीद करता हूं कि आप लोगों का संडे बहुत प्यारा रहा होगा। मुझे जानकर बड़ी बड़ी खुशी हुई कि आप लोगों को एक डेढ़ घंटा जल्दी छुट्टी मिली। सात बजे छुट्टी ना आप लोग, कुछ लोग जो लोग ग्रुप वन चल रहा था, क्या मजे के दिन थे तुम्हारे। आना पड़ा बारह बजे, एक बजे, वाह, मतलब भरपूर नींद ली होंगी। यस नो? नहीं सोए क्या? दस बजे तक सोए ना, कपड़े धोए। लड़के बोले भाई हमको तो ये समझता ही नहीं कपड़े धोना क्या होता है। आज मेरे को याद दिलाना तो कपड़ों की बात मेरे हॉस्टल की मैं बताऊंगा। चलिए नाउ, उम्मीद करता हूं कि आप मेंटली और फिजिकली फिट एंड फाइन हैं। यस, गुड मॉर्निंग ऑनलाइन वाले बच्चों, Anoop, Saumya, rocks devil, Chetna, Melina, Akshat, Anoop. Okay guys, चलिए फटाफट रिवाइज करते दो लेक्चर में हमने जो देखा। अगर कोई बंदा फाइनेंशियल स्टेटमेंट को चेक करके रिपोर्ट दे रहा है, कौन सा audit है? अरे सब जवाब दे, कौन सा audit है? और अगर कोई बंदा इंटरनल कंट्रोल सिस्टम को चेक करके उस पर रिपोर्ट, कौन सा audit है? Internal. Audit is definition, audit is systematic independent examination of financial records and statements irrespective with ultimate objective to give opinion whether financial statements give true and fair view irrespective of legal form, whether or not profit oriented. फिर यहां से हम आगे बढ़ते हैं, वो डॉक्यूमेंट जो हमको बताते हैं audit कैसे करना, उसको हम क्या बोलते हैं? स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग। Audit कैसे करना वो क्या होता है? स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग। दो सौ सीरीज किसके लिए? बेसिक प्रिंसिपल। तीन सौ और चार सौ प्लानिंग, पांच सौ, छह सौ यूजिंग वर्क ऑफ अदर्स, सात सौ रिपोर्टिंग, आठ सौ स्पेशलाइज्ड एरियाज। फिर यहां से हम आगे बढ़ते हैं, पहला फेज कौन सा होता है? इनिशियल फेज, उसके बाद प्लानिंग फेज, उसके बाद एग्जीक्यूशन फेज, उसके बाद रिपोर्टिंग फेज, उसके बाद अदर्स।
अदर्स, जिसमें हम मेजरली क्या देखते हैं? डॉक्यूमेंटेशन। देखिए बहुत प्यारी प्यारी सी सिंपल सिंपल सी कॉमन सेंस चीजें, कॉमन सेंस बेस्ड चीजें हमने देखी है। अगर किसी का कोई लेक्चर मिस भी हो जाता है, कभी भी ध्यान रखिए, कोई भी लेक्चर मिस भी हो जाता है, प्यार मोहब्बत से आराम से उसका क्या सुनना है? ऑडियो। अगर आप प्यार मोहब्बत से अच्छे से ऑडियो भी सुन लो तो लिंक लग जाती है, एकदम कुछ हवा नहीं लगती, ऐसा होता नहीं है। खास करके पहले दो तीन लेक्चर के ऑडियो अगर आपने अच्छे से सुन लिए, कोई लेक्चर मिस भी हो जाए कोई चिंता मत करो, आप उसको कनेक्ट कर लेंगे। करेक्ट? कितने लोग ऑडियो सुनना शुरू किए हैं? ओके भाई, आँसू आ जाएँगे, फिर भी कुछ लोग बाकी है, ठीक है गाइस। इट्स वेरी सिंपल, आपको जो ग्रुप दिया है उसको ज्वाइन करिए, वहाँ पे आप जाएँगे तो आपको पहले दिखेगा audios, important files by Ravi sir. सिर्फ मैं ही पोस्ट कर सकता हूँ वो टॉपिक में। लाइन से आपको क्या मिल जाएँगे? ऑडियो, जितने भी इंस्ट्रक्शंस है। और मैंने डीपीक्यू भी दिया था, डीपीक्यू भी दिया था, यस नो, डीपीक्यू भी मैंने दिया था, और मैंने ये भी बताया था कि ऐप में कैसे अपलोड करना है। फिर भी मैंने जो देखा अभी भी अराउंड 20-30% लोगों ने ही बराबर बैच ज्वाइन की है। कोई बात नहीं, आराम से कर लो। मैं हर डीपीक्यू का स्टैंडर्ड आंसर कैसे होना चाहिए वो भी उसमें दूँगा, चेक करके आपको मिलेगा। अभी हमारे जो चेकर्स है उनसे बात चल रही है, आपको रेगुलरली जब भी मिलेगा आपको ऐप के ऊपर नोटिफिकेशन आ जाता है, तो कोई चिंता करने की बात नहीं है। मतलब ऐसे बार-बार रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं है। हाँ बोलो बोलो, नोटिफिकेशन आता है, हाँ ऐसे नोटिफिकेशन ऑन रखा करो। जब लोग ऐसी ऐसी वाहियात चीजों पे ताली बजाने लगे तो समझ आना मानसिक संतुलन बिगड़ चुका है, बराबर। ये लोग किसी चीज पे भी हंस सकते, किसी से भी ताली बजा सकते। क्या बोल रहे हैं? बोलो बोलो। ओके, ध्यान देंगे। ये बेसिक्स हमने देखे थे। फिर हमने देखा था रोल ऑफ audit एविडेंस। अरे रोल ऑफ audit एविडेंस, दो चीजें याद आनी चाहिए, एक तो फ्लो और फिर ऐसे 500। फ्लो अपने को याद आना चाहिए। अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है? To give opinion. ओपिनियन देने के लिए क्या बने पड़ेंगे? कंक्लूजन। किसके ऊपर? फाइनेंशियल आइटम्स के ऊपर। कंक्लूजन के लिए क्या लगेगा? Audit evidence. एविडेंस कैसे मिलेगा? Audit procedures. और जो भी आप काम करोगे वो रेकलेसली होना नहीं चाहिए। ऐसे 500 हमको बताया है। What do mean by audit evidence, types of audit evidence, how to obtain evidence. फिर यहाँ से हम लोग आगे बढ़े थे, रोल देख लिया था हम लोगों ने। Types of audit evidence nature के हिसाब से, अच्छा, उसमें भी हमने देखा था audit एविडेंस में दो तरह के रिकॉर्ड्स है, कौन से? Accounting records and other records. Accounting process के दौरान जो बनते हैं वो कौन से रिकॉर्ड है? Accounting records. अदर रिकॉर्ड में सबसे पहले कंपनी बनी, लीगल रिकॉर्ड, लोग आए, एम्प्लॉय रिकॉर्ड्स, काम शुरू हुआ, प्रोडक्शन रिकॉर्ड्स, और फिर थर्ड पार्टीज। सिर्फ अकाउंटिंग यूज करना चाहिए किसी अदर की दोनों का कॉम्बिनेशन यूज करना चाहिए। फिर डिपेंडिंग ऑन नेचर तीन तरह के एविडेंस थे। देखा क्या हुआ? विजुअल एविडेंस, बातचीत की ओरल एविडेंस, डॉक्यूमेंट लिया documentary evidence. Depending on reliability persuasive and conclusive. High quality evidence, convincing evidence, कौन सा एविडेंस होता है? परसुएसिव। हंड्रेड परसेंट श्योरिटी, इसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता, कॉन्क्लूसिव एविडेंस। फिर सोर्स के हिसाब से बाहर से आया तो, बाहर से आया तो एक्सटर्नल, कंपनी के अंदर से आया तो इंटरनल। ज्यादा कौन सा रिलायबल है? External audit evidence. जो एविडेंस हमको सबसे पहले मिलता है वो क्या है? Initial audit evidence. जो बाद में मिलता है एडिशनल एविडेंस। अगर मैच हो तो, अगर मैच हो तो कोरैबोरेटिव एविडेंस, मैच नहीं हो तो contradictory evidence. Is everyone clear about this guys? बहुत सिंपल है, बहुत ही आसान है और आपको स्टेप बाय स्टेप बताया जा रहा है, ठीक है? हाँ, आसान है, आसान है। ओके, क्या बोल रहे हैं? कौन है? कैरी मिनाटी, जाके लेटेस्ट वीडियो देख लो भाई, अपन भी देखते हैं, बहुत मजा आता है। हाँ, आज आशीष चंचलानी, बराबर नहीं, सही है। आज आज अब है कुछ इंपॉर्टेंट काम कर रहा होगा, ऐसा गलत मत सोचो। हा कॅमेरा ब्लिंक करतोय, बघून घे एकदा, नाहीतर थोड्या वेळात बंद होऊन जाणार। तिथे सप्लाय बरोबर आहे का बघून घे। ओके गाइस, ध्यान देंगे। नाउ देखिए, audit के अंदर कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे रहेंगे जिसपे बहुत चर्चा करनी है, ध्यान देना है, और कुछ ऐसे जो निपटाना है, मतलब उसमें कुछ समझने लायक, सीखने लायक ज्यादा कुछ नहीं है। जैसे उसमें से एक है ऑब्जेक्टिव्स। कौन सा है? ऑब्जेक्टिव्स। आपका हर ऐसे every standard on auditing objective set करता है। ऑब्जेक्टिव सेट करता है मतलब टारगेट सेट करता है, टारगेट सेट करता है, एम सेट करता है कि भाई ये स्टैंडर्ड पढ़ के, ये प्रिंसिपल्स पढ़ के हमको ये अचीव करना चाहिए।
उसको हम लोग क्या बोलते हैं? ऑब्जेक्टिव। उसका बाद में कुछ काम नहीं आता, जनरली उस पर कोई क्वेश्चन पूछा जाता नहीं। हो सकता है कभी कभार उस पर क्या पूछ ले, एमसीक्यू। ठीक है, फटाफट उसके ऊपर लिखते जाएंगे। क्लास में जितनी स्क्रिबलिंग आप करेंगे उतना अच्छा, और कॉन्सेप्ट नंबर देकर स्क्रिबल करते जाओ। 500.050 ये कॉन्सेप्ट नंबर है। Every SA sets target aim for auditor to be achieved by following, by following principles and procedures of that SA. Objectives का मतलब मैंने बताया। SA 500 भी एक ऑब्जेक्टिव सेट करता है जो बहुत कॉमन सेंस बेस्ड होता है, बहुत ही ज़्यादा common sense based. Ultimate objective है टू कलेक्ट सफिशिएंट। सफिशिएंट मतलब क्या होता है? क्वांटिटी। सफिशिएंट मतलब क्या होता है? क्वांटिटी। सभी तरह के आइटम्स का एविडेंस इकट्ठा करना, अच्छे खासे क्वांटिटी में इकट्ठा करना, sufficient. To collect sufficient and appropriate. Ultimate objective है हर इंपॉर्टेंट आइटम को लेकर सफिशिएंट अप्रोप्रिएट audit एविडेंस रहे। आपके फाइलों में जितने भी बड़े-बड़े income expense asset liability, risky income expense asset liability, सबके आपके पास में सफिशिएंट अप्रोप्रिएट audit एविडेंस रहे। इसको शॉर्ट में एस ए ए ई हम लोग बोलेंगे, ताकि इसके बेसिस पे, ताकि इसके बेसिस में to form opinion on financial statement. तो बोले टारगेट है तो हर बड़े आइटम के लिए, हर रिस्की आइटम के लिए तू क्या कलेक्ट कर, sufficient and appropriate audit evidence. फिर तेरा टारगेट है तू डिजाइन कर, मतलब डिसाइड कर, design and perform. Audit evidence obtain करने के लिए क्या परफॉर्म करना पड़ेगा? Audit procedures.
तेरा ऑब्जेक्टिव एविडेंस इकट्ठा करना और उसके लिए design and perform audit procedures. बहुत ही सिंपल सा टारगेट है, कॉमन सेंस भरा टारगेट है कि तेरे को सफिशिएंट अप्रोप्रिएट audit एविडेंस इकट्ठा करना है और उसके लिए तू क्या परफॉर्म करेगा, audit प्रोसीजर्स। लिख लिया? इंस्टीट्यूट के साइट पे गए आप लोग कभी? क्या आप बात कर रहे सर, हमको अंडर एस्टिमेट मत करो। क्या है इंस्टीट्यूट की साइट? बाप रे, कितने इंटेलिजेंट बच्चे आप लोग। थैंक यू बोल रहे हैं, मतलब इसमें ही खुश हो गया बच्चा। ओके, अगर आप इंस्टीट्यूट के ध्यान से देखिए, इंस्टीट्यूट के वेबसाइट पे जाएंगे, बड़े काम की चीजें होती है इसके ऊपर, बहुत प्यारी प्यारी चीजें होती है। सपोज किसी को डाउट है, भाई सर सही में सीए है कि नहीं, जैसे चलो मेरी बात छोड़ो, अगर कोई भी आदमी आपको मिलता है और ऐसा बोलता है कि सही में चार्टर्ड अकाउंटेंट है कि नहीं है, ऐसा अंदाजा है कि पूरे इंडिया में around thirty thousand fake chartered accountants है। थर्टी थाउजेंड फेक चार्टर्ड अकाउंटेंट्स है, ऑफिस खोल लेते, एक फर्म का नाम डाल देते, और कौन पूछता है जाके, कोई चेक करता है कि डिग्री, और उनको सब काम आता है, इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना आता है, जीएसटी रिटर्न फाइल करना आता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना आता है, काम करते रहते हैं। एनीवेज आप चेक कर सकते हो, मेंबर्स पे अगर आप जाएंगे, ठीक है, तो आप लोगों को चेंज भी करते रहते हैं ये लोग। कहाँ गए मेंबर्स में? हम्म, भाई नए नए प्रेसिडेंट आते हैं, अपने अपने हिसाब से चीज़ों को चेंज करते रहते हैं। हम्म, मेंबर सर्विसेज, अगर आप मेंबर सर्विसेज में जाएंगे, कहीं पे दिख रहा है कि भाई बता दो, list of members, search members. अगर आप ई सर्विसेज में जाते हो वहां पे, तो हर चार्टर्ड अकाउंटेंट का एक बिल्ला नंबर होता है, भाई मैं तो सीए हूँ भाई, देखो मेरा, मेरे दोस्तों ने मेरे को कहाँ कहाँ पे बैतूल में दिखा के रखा है। क्या मैं बीकॉम हूँ? ये होता है इंटेलिजेंस। मैं सीए इंस्टीट्यूट के मेंबर रजिस्टर में और बोले आप बीकॉम हो। नाउ एनीवेज आइए यहाँ पे आप अगर रिसोर्सेस में जाओगे, very important, if you go to resources तो आपको यहाँ पे engagement and quality control standards हम पढ़ेंगे, उसके टेक्निकल वर्ड जब टाइम आएगा। तो यहाँ पर आप जाओगे engagement and quality control standards, तो आपको लाइन से लिस्ट दिखेगी। जितने भी स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग है उसका आपको बेयर स्टैंडर्ड, सबको बेयर एक्ट समझता है, law as it is. Government ने जैसे लॉ बनाया उसको हम बोलते हैं लॉ एज इट इज, उसको क्या बोलते हैं? Bare act. इंस्टीट्यूट ने स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग को जैसे बताया तो वैसे आपको बेयर स्टैंडर्ड दिखेगा। तो आप कोई भी स्टैंडर्ड हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो आप ये पहुँच जाते हो, तो वहाँ पे आपको दिखेगा इंडेक्स के अंदर क्या है, ऑब्जेक्टिव। हर ऐसे के अंदर आप इंडेक्स में जाओगे तो आपको एक चीज मिलेगी, दैट इज ऑब्जेक्टिव। और उसका सिंपल मतलब है क्या टारगेट सेट किया है ऑडिटर के लिए, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्टिव। तो आप वहाँ पे जाकर कभी भी किसी को ज्यादा इच्छा हो पढ़ने की, है किसी को इच्छा? भाई आँसू आ गया, कल, कल लेक्चर के बाद एक बच्चा आता है, कसम से ना, ला, क्या बात है, चलो इनिशियल कुछ दिनों में भी इतना जोश है तो बहुत बढ़िया। तो बच्चा आके बोलता है सर आप आगे जो पढ़ाने वाले हो मैं पढ़ के आना चाहता हूँ। कहाँ से आते हैं ये बच्चे, कौन होते हैं? मतलब यहाँ पे ऐसा जो हो रहा है वो भी करके होता नहीं है, करेक्ट। एनीवेज, तो बहुत अच्छा बोले, आपके जो रिवीजन लेक्चर्स है वो मैं सुन के आऊँगा, आ, ताकि जब आप क्लास में बताओ तो मुझे और भी क्लैरिटी मिले। बहुत बढ़िया। नहीं, सबको करना बिल्कुल जरूरी नहीं है, सिर्फ मैं जो क्लास में बता रहा हूँ उतना ही कर लो, it is more than sufficient. तो अभी मैंने आपको बताया कि आपके बेयर स्टैंडर्ड ऐसे दिखते हैं और यहाँ पे आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी मिलेंगे। आप चिंता मत करिए, जैसे इंस्टीट्यूट के पीडीएफ में 19 पेज का ये ऐसे, सर इतना पढ़ना पड़ेगा? बिल्कुल भी नहीं। सीए इंस्टीट्यूट ने इसमें से छोटी-छोटी चीजें अपने मॉड्यूल में इंक्लूड की है और जितना मॉड्यूल में इंक्लूड किया है that is much more than sufficient. इससे ज्यादा आपको करने की जरूरत नहीं है। एक बात ध्यान रखना, हमारा जो मॉड्यूल है, ठीक है, 120 मार्क का पेपर होता है, 120 मार्क का पेपर होता है, 100 इंटर लेवल पे तो 110 मार्क का पेपर वहीं से आएगा।
दस मार्क का पेपर थोड़ा बाहर से आ सकता है, गर्व से छोड़ देना उसको। अरे सॉल्व कितने करना है? सौ। अरे सॉल्व कितने करना है? सौ। मॉड्यूल हमारे लिए माई बाप है, उसके बाहर आपको जाने की जरूरत नहीं है। कभी-कभी बच्चों को बहुत जोश होता है, सर किसी वेबसाइट पे जाके बैंक audit पढ़ाऊंगा ना तो बच्चे आरबीआई की वेबसाइट पे पहुंच जाते हैं, सर आरबीआई की वेबसाइट से नोट्स बनाओ क्या? ए भाई ये सब करने की जरूरत नहीं है। जितना मॉड्यूल में और जितना मॉड्यूल में सब अपने नोट्स में कवर्ड है। लेकिन हम सीए बन रहे हैं तो हमको पता होना चाहिए कि इन सब का सोर्स क्या है। अरे इन सब का सोर्स क्या है। आज काम नहीं आएगा, लेकिन कल जब प्रैक्टिस में जाओगे और audit एविडेंस को लेकर कोई सवाल आपके मन में आएगा तो आपको पता होना चाहिए कि audit एविडेंस के बारे में सब कुछ मुझे कहां मिलेगा। तो फटाफट तुम कहां जाओगे? सीए इंस्टीट्यूट के वेबसाइट पे। वहां पे कहां जाओगे? रिसोर्सेज। वहां पे आपको मिलेगा एंगेजमेंट क्वालिटी स्टैंडर्ड्स। वहां पे आपको सभी स्टैंडर्ड्स का क्या मिल जाएगा? बेयर एक्ट। वहां पे आप जाओ तो वहां पे आपको ऐसे पाँच सौ मिल गया audit एविडेंस। ठीक है, तो आपको हर जगह पे ऑब्जेक्टिव मिलेगा। यही लिखा हुआ है, देखो, the objective of auditor is to design and perform audit procedure in such a way to enable the auditor to obtain sufficient and appropriate audit evidence to draw reasonable conclusion on which to base the opinion. इतना टेक्निकल अपने को बोलने का नहीं है। अपन ने बोला अपना टारगेट है to collect what? Sufficient and appropriate audit evidence. इसके बेस पे क्या बनाएंगे हम लोग? ओपिनियन। इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा? Perform audit procedures. That's it. ठीक है, आ जाइए वापस। नाउ वापस इतना इंपॉर्टेंट नहीं, आइए लिखेंगे रोल ऑफ अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स। हम लोग देख चुके थे दो तरह के रिकॉर्ड्स थे। अरे कितने तरह के रिकॉर्ड्स थे? दो तरह के। कौन से? सब जवाब दें, कौन से? अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स और कौन से? Other records. एक इंटेलिजेंट बंदा सिर्फ क्या देखता है? अकाउंटिंग रिकॉर्ड। लेकिन एक सुपर इंटेलिजेंट बंदा क्या देखता है? Other records. मैंने आपको बताया भी था कि आर्टिकल ने फ्रॉड कैसे पकड़ा था, by looking at other records. Production का एग्जांपल याद आता है क्या? क्या था? प्रोडक्शन पर लेबर। आइए अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स के बारे में थोड़ा सा लिखेंगे, बहुत सिंपल सा। आपको क्वेश्चन आ सकता है 500.060 role of accounting records. Accounting records का रोल क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है, बहुत आसान शब्दों में आप इसको समझा सकते हो। सबसे पहले आप बात करिए अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स की और उसमें आप उसका डेफिनेशन दे दीजिए। जितना दिया है उतना वैसा का वैसा लिखना बिल्कुल जरूरी नहीं होता, अपने मन के हिसाब से इम्प्रोवाइजेशन आप कर सकते हो। जितने भी रिकॉर्ड्स बनते हैं अकाउंटिंग प्रोसेस के दौरान वो सारे के सारे क्या होते हैं? Accounting records. फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने के लिए जितने रिकॉर्ड्स बनते हैं वो क्या होते हैं हमारे? अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स। आप उसका डेफिनेशन दे दीजिए, फिर आप बताइए कि वो मेजर सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है।
वो मेजर सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है। अगर audit फाइल उठाकर देखोगे तो आपको दिखेगा 70% of the evidence is accounting records. और मुझे बताइए, accounting records internal source of evidence है मेजरली कि एक्सटर्नल? इंटरनल की एक्सटर्नल? कौन सा डिपार्टमेंट बनाता है? अकाउंट्स डिपार्टमेंट, कंपनी के अंदर से, तो कौन सा सोर्स है? Internal. Internal source of evidence है। तो बोले ठीक है, बता देंगे, कौन सी बड़ी बात है। फिर आपने बताना चाहिए उसका एग्जामिनेशन करना चाहिए। क्या करना चाहिए उसका? एग्जामिनेशन। तो बोले कुछ एग्जाम्पल्स बताओ, कैसे हम लोग उसका एग्जामिनेशन कर सकते हैं, कि कैसे है वो। तो उन्होंने तीन चीजें बोली है, कोई बड़ी बात नहीं है। रीपरफॉर्मेंस करो, वो भी सीक्वेंस में लिख रहा हूं। Reperformance of procedures, reperformance of procedures related to accounting records. मतलब क्या है बताऊंगा। रीपरफॉर्मेंस के बाद में एक बार रीपरफॉर्मेंस कर लीजिए, फिर रिकन्स, फिर उसके बाद एनालिसिस, रिकंसिलिएशन, रिकंसिलि-, एनालिसिस नहीं, रिकंसिलिएशन विद अदर रिकॉर्ड्स, अगला पॉइंट लिखेंगे। और फिर आप उसको एनालिसिस एंड रिव्यू कर सकते हैं। सर इसके मतलब क्या है? कौन मुझे बताएगा रीपरफॉर्मेंस क्या होता होगा?
फिर से चेक कर।
फिर से चेक करना, ओके। और बताइए, अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स में तीन चीजें कर सकते हैं। You can do reperformance of procedure related to accounting records, reperformance के बाद रिकंसिलिएशन, उसके बाद analysis. Who will tell me what do mean by reperformance?
Trial balance देख के फिर से फाइनेंशियल स्टेटमेंट,
फिर से चीजों, फिर से फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को बनाना,
ट्रायल बैलेंस जो अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स में है।
उसकी हेल्प से, हेल्प लेके उसकी।
चेक करना, फिर से चेक करना चीजों को। और बताइए, यानी होनहार, बुद्धिमान, शक्तिमान लोग।
जो पहला वाला ट्रायल बैलेंस होगा उसकी हेल्प लेके नया बनाना।
पहले वाले ट्रायल बैलेंस की हेल्प लेके नया ट्रायल बैलेंस, ये नए अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट्स है। पहले ओल्ड ट्रायल बैलेंस, फिर नया ट्रायल बैलेंस। अच्छा, ओके।
सिर्फ क्रिटिकल चीज़ों को ही चेक करना डॉक्यूमेंट।
सिर्फ क्रिटिकल चीजों को चेक करो, दैट इज रीपरफॉर्मेंस। ओके,
लास्ट ईयर का ट्रायल बैलेंस लेकर इस साल का ट्रांजैक्शंस का जोड़ के इस साल का ट्रायल बैलेंस
लास्ट ईयर का ट्रायल बैलेंस लो, इस साल का ट्रायल बैलेंस लो, जोड़ के नया ट्रायल बैलेंस बनाओ।
इस साल का ट्रांजैक्शंस लेके
इस साल का ट्रांजैक्शन, ओके ओके सर बोल रहे हैं पिछले बार का ट्रायल बैलेंस लो, उसमें इस साल के ट्रांजैक्शन जोड़ो तो नया ट्रायल बैलेंस बनता है। ओके, एनीवन एल्स? और कुछ क्रिएटिविटी?
सर जैसे कैश का बैलेंस जो दिया हुआ है वो रियल में कैश हमारे पास उतना है कि नहीं, वो सब सारी चीज़ें रियल में है कि नहीं, उसको चेक।
ओके, सारी चीजें रियल है कि नहीं? ऑनलाइन वालों फिर से परफॉर्म करना। सर सिंपल तो है, कहाँ लोड ले रहे हो आप? फिर से परफॉर्म करना इज रीपरफॉर्मेंस। अपने हिसाब से बनाओ, अपने हिसाब से करो, दैट इज रीपरफॉर्मेंस। हाँ, फिर उसको क्रॉस चेक कर लो। यस भाई, तेरा नाम हलवाई क्यों पड़ा? अच्छा कोई बात, बोल बोल। अच्छा, अरे सर मैं तो ऐसे ही हाथ ऊपर कर रहा था, पकड़ लिए तुम। ओके, ध्यान देंगे, लिसन गाइस, वेरी सिंपल। जो काम अकाउंटिंग टीम कर चुकी है, जो काम मैनेजमेंट कर चुका है, उसको इंडिपेंडेंटली खुद होके फिर से परफॉर्म करना, दैट इज रीपरफॉर्मेंस। जो काम जनरली मैनेजमेंट टीम करती है, अकाउंटिंग टीम करती है, उसको इंडिपेंडेंटली खुद होके फिर से परफॉर्म करना, दैट इज रीपरफॉर्मेंस। एग्जांपल देता हूं मैं आपको, वाउचर के वाउचर जनरली कौन बनाता है? मैनेजमेंट। एक आध वाउचर तुम बनाकर देखो, वो क्या है? रीपरफॉर्मेंस। जो काम जनरली वो करते हैं, वो काम हम करके देख रहे हैं कि भाई वाउचर बराबर बनता है कि नहीं बनता है। एंट्री कौन पास करता है? मैनेजमेंट। एक हाथ दो एंट्री तुम पास करके देखो, क्या हो गया? रीपरफॉर्मेंस। सिस्टम में से रिपोर्ट जनरेट कौन करता है? मैनेजमेंट। तुम सेल्स रिपोर्ट फिर से जनरेट करके देखो, वो क्या हो गया? रीपरफॉर्मेंस। तो बहुत सिंपल सी चीज है, जो काम मैनेजमेंट टीम करती है, अकाउंटिंग टीम करती है, उसको इंडिपेंडेंटली तुम फिर से परफॉर्म करके देख लो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? रीपरफॉर्मेंस। फॉर एग्जाम्पल, उन्होंने हमको सेल्स रिपोर्ट दी। कौन सी रिपोर्ट दी? Sales report. अब मेरे को क्या मालूम कि उसने सही तरीके से जनरेट किया कि नहीं किया। सेल्स रिपोर्ट में दस पेजेस थे, उसने हमको सिर्फ नौ पेज दिए, तो it is very much possible. बीच में एक पेज गायब कर दिया तो it is very much possible. मैं खुद होके सेल्स रिपोर्ट को रीजनरेट करना चाहता हूं, खुद देखना चाहता हूं कि सेल्स रिपोर्ट ऐसी निकलती कि नहीं निकलती। अरे उसको मैं क्या बोलूंगा? रीपरफॉर्मेंस। लिख लो वहां पे, स्टार मार्क करके आप लिख सकते हो जहां पे आप लिखना चाहो।
Independently performing procedures which are generally performed by management बोलो, मैनेजमेंट का ही पार्ट होता है अकाउंटिंग टीम। जब इंडिपेंडेंटली हम लोग फिर से परफॉर्म करके देख लेते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? रीपरफॉर्मेंस। बहुत इंपॉर्टेंट है भाई साहब, प्रैक्टिकल लाइफ में लोग बेवकूफ बनाते हैं। प्रैक्टिकल लाइफ में आपको बोलेंगे कि हमने ये रिपोर्ट सिस्टम से जनरेट करके दिया है, लेकिन बाद में पता चलता है कि इसके अंदर आपने बहुत सारे मैनिपुलेशन करके फिर हमको दिया था। इसलिए अगर कोई क्लाइंट बहुत निकम्मा नालायक दिखे कि बिल्कुल भी भरोसेमंद नहीं है, ये चोर आदमी बहुत झूठ बोल रहा है, तो हम बहुत केयरफुल चलते हैं। तूने भले ही मेरे को दी होंगी रिपोर्ट, भाई साहब मैं फिर से खुद करके देना चाहता हूँ। उसने हमको दस रिपोर्ट दी होंगी तो दस में से दो रिपोर्ट्स हम फिर से क्या करते हैं? रीजनरेट करते हैं। मतलब क्या करते हैं? रीपरफॉर्म करते हैं। देखो ये पूरा प्रैक्टिकल लाइफ में आपको फील लेना पड़ता है कि क्लाइंट कितना कमीना है। ऑनेस्टली आपको क्या लगता है कि क्लाइंट कितना कमीना है, कितना झूठा है, कितना नालायक है, कितना चोर है? जितना हमको लगता है कि बहुत नालायक है, चोर आदमी है, उतना हम उस पर भरोसा कम करते हैं और audit प्रोसेस को बढ़ा देते हैं। अगर इनिशियल लेवल पे हम किसी पे भरोसा नहीं करते, उसने दस दिया होगा, दो तीन मैं खुद जनरेट करके देखूँगा ही देखूँगा, सब सही निकला तीन चार बार तो ठीक है, अगली बार से सिर्फ एक आध रिपोर्ट जनरेट करूँगा। लगातार एक महीना हो गया सही रिपोर्ट दे रहा है तो अगली बार से मैं करूँगा ही नहीं रिपरफॉर्म।
नहीं।
लेकिन अगर मुझे लगा कि ये झूठ बोलता है, भाई साहब फिर तो हो सकता है दस में से दस मैं फिर से क्या करूँ, रीजनरेट करूँ।
दस
ये आप लोगों को समझना है, प्रैक्टिकल लाइफ में आप जाओगे तो आपको पता चलेगा इसने डॉक्यूमेंट दिया है, मैंने रीजनरेट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। मेरी बात तो समझ लो यार। सबसे पहला काम करना, अलग-अलग अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर आपको मिलेंगे। कहीं पे आपको मिलेगा बहुत ही प्यार मोहब्बत वाला, कौन सा? टैली, सबसे फेमस, सबसे प्यार मोहब्बत कौन सा? टैली। फिर आप थोड़ा सा और आगे जाओगे तो आपको मिलेगा ओरेकल, ठीक है। और थोड़ा आगे जाओगे तो सबसे प्यारा सॉफ्टवेयर है दुनिया में, वन ऑफ द बेस्ट है सैप, SAP, it is a ERP। कभी नाम सुना है क्या? एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग, सबसे प्यारा। या फिर कुछ लोगों का अपना खुद का सॉफ्टवेयर बनाया हुआ होता है।
रिलायंस।
सबसे पहले जाने का और सारा क्या सिस्टम है समझ लेने का और बोलना ऑडिटर का यूजर नेम पासवर्ड दे दे।
सभी ऑडिटर्स के लिए क्या होता है? यूजर नेम पासवर्ड। कुछ कंपनियों में एक ही यूजर नेम पासवर्ड होता है, कुछ जगह नहीं। तुम्हारे पाँच मेंबर है तो तुम्हारे पाँच यूजर नेम पासवर्ड होंगे। और फिर जब जब अपने को जो जो चीज चाहिए उससे नहीं मांगने का, खुद जाके जनरेट करने का। जो एविडेंस तुम खुद इकट्ठा करते हो वो ज्यादा रिलायबल है। अरे वो ज्यादा रिलायबल है as given by the Company.
Company.
खुद जाके जनरेट करो। और अपन तो पहला काम करते थे, एकदम पहला काम, पूरा का पूरा जो लेजर है एक्सपोर्ट मारते थे एक्सेल में, पूरा लेजर, पूरी प्राइमरी बुक्स, पूरी प्राइमरी बुक्स और पूरा लेजर मेरे पास एक्सेल में हमेशा रहता था। बॉस ने कभी भी कुछ भी पूछ लिया, ये अकाउंट की हिस्ट्री क्या है, इसमें कितने ट्रांजैक्शन हुए थे, सर अभी आया। अपन ने जाने का, एक्सेल फाइल खोलने का, कॉपी पेस्ट मारने का, अकाउंट्स को सजाने का, मैंने इसको यहाँ से चेक किया था, इसको यहाँ से चेक किया था, सर ये आपके लिए। अपने को कभी कोई प्रॉब्लम जाता नहीं था क्योंकि पूरी कंपनी की कुंडली पहले ही अपने पास में आ गई है। तो रीपरफॉर्मेंस, रीपरफॉर्मेंस के बाद में आप करो रिकंसाइल। अरे क्या करो? रिकंसाइल। आप मुझे बताओ, सपोज आपके हाथ में सेल्स रिपोर्ट आई, अरे कौन सी रिपोर्ट आई? Sales report. आप इसको कहां कहां से मैच कर सकते हो, थोड़ा सोच के बताओ।
Sales return.
सेल्स रिटर्न नहीं, सेल्स रिपोर्ट है कि भाई सपोज सेल्स रिपोर्ट है, आज के दिन में एक पर्टिकुलर डेट पे कितना सेल हुआ उसकी रिपोर्ट है, उसके ट्रांजैक्शन दिए कि डेढ़ सौ सेल हुए हमारे। आप ये ट्रांजैक्शन को और कौन से कौन से रिपोर्ट से मैच कर सकते हो उतना बता दो।
Debtor, debtor, cash और डेटर।
कैश और debtors,
वाउचर्स की जो जो हमने इशू किया है।
inventory,
Yes.
GST returns, okay GST returns और परचेस से, परचेस इनवॉइस से,
सामने वाली पार्टी का परचेस।
सामने वाले पार्टी का परचेस, वो सामने वाले का परचेस हमारे पास कहां से है?
Gross profit.
ग्रॉस प्रॉफिट। ध्यान दीजिए, मैं बात बहुत सिंपल। पहले आप पूरा सेल्स प्रोसेस को थोड़ा इमेजिन करिए। अरे सेल्स प्रोसेस को इमेजिन करिए। सबसे पहले कस्टमर का ऑर्डर आता होगा। अरे सेल में सबसे पहले क्या होता है? कस्टमर का ऑर्डर। कस्टमर ऑर्डर देता होगा तो हम देखते होंगे हमारे पास माल है कि नहीं है, सामने वाले को उधारी पे देना कि नहीं देना। कस्टमर ऑर्डर का अप्रूवल होता है। अरे क्या होता है? अप्रूवल। ऑर्डर अप्रूव हुआ, अप्रूव होने के बाद में हम डिस्पैच करते होंगे। अरे यस नो, डिस्पैच करते होंगे, यस नो। फिर ए एस नाइन में आप पढ़ क्या है, When risk and rewards, अरे when risk and rewards are transferred, तब क्या होता है? सेल। आप डिस्पैच करते हो, कस्टमर के गोडाउन में पहुंचा देते हो, आपने डिलीवरी कर दी। अरे आपने क्या कर दी? डिलीवरी। तो फिर जैसे आपने डिलीवर किया, रिस्क और रिवॉर्ड ट्रांसफर हो गए, मतलब क्या होगा आपका? सेल। फिर आप बनाते होंगे सेल्स इनवॉइस। अरे आप क्या बनाते होंगे? Sales invoice. Yes no? अब देखो मेरे दिमाग में अगर मेरे को सेल्स रिपोर्ट को मैच करना है, अगर मेरे को सेल्स रिपोर्ट को मैच करना है, सबसे पहले कस्टमर ऑर्डर आए होंगे, अगले पिछले दो तीन दिन के कस्टमर ऑर्डर बता। अरे पिछले दो तीन दिन के कस्टमर ऑर्डर बता। जितने भी सेल्स है वो सारे के सारे कौन से रिपोर्ट से रिकंसाइल होने चाहिए? कस्टमर ऑर्डर से। अरे सेल हुआ तो पहले क्या दिखना चाहिए? कस्टमर का ऑर्डर। मैच होता कि नहीं होता। फिर उसके बाद में आपने डिस्पैच किया होगा, तो सेल्स रिपोर्ट को मैच करो, कौन से रिपोर्ट से? डिस्पैच रिपोर्ट से, कि भाई मैच हुआ कि नहीं हुआ। अरे यस नो। फिर उसके बाद में ट्रांसपोर्टर होगा, ट्रांसपोर्टर आपको डेली लिस्ट देता है कि मैंने तुम्हारे कितने गुड्स लिए ट्रांसफर करके लिए, तो ट्रांसपोर्टर की रिपोर्ट है, उससे मैच होना चाहिए। देखो आपको कॉमन सेंस से बता रहे हैं, आपके हाथ में डॉक्यूमेंट देके डॉक्यूमेंट दे देंगे तो अंधविश्वास मत करो, बुरे फंसोगे। इसलिए हमने पहले क्या किया? रीपरफॉर्म। अरे पहले क्या किया? रीपरफॉर्म। अब रीपरफॉर्म करने के बाद रिकंसाइल करो, तो आप सेल्स रिपोर्ट को, आप सेल्स रिपोर्ट को रिकंसाइल कर सकते हो कस्टमर ऑर्डर के रिपोर्ट से, कस्टमर ऑर्डर की जो रिपोर्ट है उससे रिकंसाइल कर सकते हो। आप इसको डिस्पैच रिपोर्ट से कंपेयर कर सकते हो कि भाई इतना सेल है तो इतने डिस्पैच दिखने चाहिए। आप इसको ट्रांसपोर्टर, ट्रांसपोर्टर के रिपोर्ट से मैच कर सकते हो। इन्वेंट्री, इन्वेंट्री आउटवर्ड्स कितनी गई उसकी भी एक रिपोर्ट हो सकती है, आप उससे मैच कर सकते हो। अकाउंटिंग रिकॉर्ड चेक करना बहुत आसान है, एक रिपोर्ट को बहुत सारे मल्टीपल रिपोर्ट से मैच कर सकते हो। अगर मैच हुआ मतलब सब सही है, मैच नहीं हुआ मतलब दाल में कुछ काला है। तो बहुत ही सिंपल, पहले कस्टमर का ऑर्डर आता है वो रिपोर्ट से मैच करो, फिर डिस्पैच होता है उससे मैच करो, ट्रांसपोर्टर को देते हैं वो अपनी रिपोर्ट उससे मैच करो, इन्वेंट्री में आउटवर्ड दिखाते हैं उससे मैच करो। एक रिपोर्ट को आप बहुत सारे रिपोर्ट से क्या कर सकते हो? रिकंसाइल। फिर आप और एक चीज कर सकते हो, एनालिसिस एंड रिव्यू। सर इसका क्या मतलब होता है? और थोड़ा दिमाग लगाओ। एनालिसिस एंड रिव्यू मतलब इसके एग्जाम्पल के तौर पे एनालिसिस में प्राइस रीजनेबल लग रहा है ना, प्राइस रीजनेबल लग रहा है ना, वॉल्यूम सही लग रहा है ना यार, बहुत कम या बहुत ज्यादा तो नहीं हो गया, वॉल्यूम अप्रोप्रिएट लग रहा है ना यार, ये प्रोडक्ट तो कभी इतना सेल होता ही नहीं है, कस्टमर जेन्युइन लग रहा है ना भाई, नए नए कस्टमर है, करोड़ों में माल उठा रहे हैं, जेन्युइन लग रहा है ना। आप ये देख रहे हो, इसको बोलते हैं एनालाइज करना। भाई सही में डेली बेस पे इतना सेल होता है क्या, वीकली बेस पे इतना सेल होता है क्या, वॉल्यूम सही लग रहा है क्या, प्राइस बराबर लग रहा है क्या, कस्टमर जेन्युइन लग रहा है क्या, ये देख लो। किसकी चेकिंग हो गई आपकी? अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स की। अरे किसकी चेकिंग हो गई? अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स की। क्या हेडिंग में पढ़ रहे हैं हम लोग यहाँ? अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स, रोल ऑफ, अरे रोल ऑफ अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स। सबसे पहले बताएंगे definition of accounting records. Major source of evidence कौन सा है? अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स। इंटरनल की एक्सटर्नल है? इंटरनल है। चेक करने के एग्जामिनेशन, तीन तरह के एग्जामिनेशन बोले। पहले क्या करो? रीपरफॉर्म, रिपोर्ट खुद जनरेट करके देखो। फिर क्या करो? रिकंसाइल, दुनिया भर के लोगों से मैच करके देखो। फिर क्या करो? एनालिसिस एंड रिव्यू, कि भाई चीजें नॉर्मल लग रही कि नहीं लग रही, एबनॉर्मल है कि नहीं है, वो देख लो। अरे यस नो, यस नो। फिर ये बोल रहे हैं वापस अकाउंट, ये audit का फीचर है, वो लोग रिपीट करते हैं कि आप इसको, आप इसको इंडिपेंडेंट, तुम्हारे पास में फीचर नहीं होता है, बस कुछ सालों की बात है, आप लोग भी किताबों पे नहीं लिखोगे, आप लोग भी टैब पे ही लिखोगे। It is matter of 1 year, I think 1 और 2 ईयर। आप एक काम करो, इंडिपेंडेंट एक्सटर्नल एविडेंस से मैच करो, इंडिपेंडेंट एक्सटर्नल एविडेंस से मैच करो, match accounting records with independent external records. जैसे आपको सेल्स रिपोर्ट चेक करनी है, कल हमने बोला था ई वे बिल, अरे कौन सा बिल? ई वे बिल। अभी आपका होना बाकी है, सिर्फ इतना समझ लो, जब भी कोई माल कंपनी से बाहर निकाला जाता है, कंपनी से बाहर निकाला जाता है, तो आपको जीएसटी के पोर्टल पे जाकर उसकी डिटेल्स डालने पड़ते हैं, एक बिल जनरेट करना पड़ता है, ताकि कोई भी ऑफिसर आपको पूछे ये कोई इलीगल ट्रांसफर्स तो नहीं है, ये कोई इलीगल ट्रांसफर्स तो नहीं है। तो आपके पास ई वे बिल, अगर आपको चेक करने आपकी सेल्स रिपोर्ट, किससे जाके चेक करो? ई वे बिल, ठीक है। आप और एक काम कर सकते हैं, external confirmation, external confirmation from customer, मतलब ही डेटर, कस्टमर, कस्टमर को ही पूछ लो, सही में साल भर में तेरे पास 100 सेल किए थे क्या? सही में साल भर में तेरे को 2000 क्वांटिटी बेची थी क्या? साल भर में 50 लाख का माल तेरे को बेचा था क्या? उससे आप कंफर्म कर सकते हो। बेस्ट सोर्स ऑफ एविडेंस है, सबसे बेस्ट सोर्स ऑफ एविडेंस कौन सा है? External evidence. And last thing, आखिरी चीज, वापस सेम चीज रिपीट होती है, combination. Match one item with multiple evidences, उसमें internal plus external, internal plus external, match one item with multiple evidences आपको ज्यादा भरोसा देगा, मोर अश्योरेंस। क्या मिलेगा आपको? मोर अश्योरेंस। बहुत ही सिंपल चीज है। सपोज आपको एक एक्सपोर्ट दिखा 5 करोड़ का, अरे क्या दिखा आपको? एक्सपोर्ट दिखा 5 करोड़ का। भाई साहब आपको बराबर कस्टमर ऑर्डर दिख रहा है फॉरेन पार्टी का 5 करोड़, आपका विश्वास थोड़ा सा बढ़ा, हाँ सही लग रहा है। एक्सपोर्ट करना है तो आपको सी एन एफ एजेंट लगते हैं। कौन लगते हैं? C N F agent, carry and forward agents लगते हैं। सी एन एफ एजेंट की बराबर आपको डॉक्यूमेंट दिख रहा है कि भाई हाँ हमने इसका एक्सपोर्ट किया, आपका विश्वास और बढ़ गया। फिर आप जब शिप के ऊपर गुड्स को लोड करते हो, बिल ऑफ लेडिंग बनता है। अरे क्या बनता है? बिल ऑफ लेडिंग। जो शिप वाला है वो बोलता है हाँ प्रूफ, आपने इतना इतना माल, ऐसा ऐसा माल हमको दिया था, वो बिल ऑफ लेडिंग आपको मिलता है, आपका विश्वास और बढ़ता है। फॉरेन पार्टी, फॉरेन पार्टी मेल करती है, गुड्स मिल गया, आपका विश्वास और बढ़ता है। फॉरेन करेंसी में आपको पैसा आया बैंक में, आपका विश्वास और बढ़ गया। एक ही चीज को जब आप मल्टीपल सोर्सेज से मैच करोगे, एक ही चीज को जब आप मल्टीपल सोर्सेज से मैच करोगे तो आपका विश्वास बढ़ जाएगा, बराबर। जैसे आज से कुछ सालों बाद आई थिंक, uh, आ, आज से छह सात साल बाद सोचोगे ना? सोचोगे नहीं सोचोगे? सर बोल रहे बता, हाँ, तो सोचेंगे किसी ना किसी को सिलेक्ट तो करना पड़ेगा। यस नो, यस नो। तो घर वालों ने बायोडाटा दिया तो हाँ बोल दोगे क्या?
नहीं।
नहीं, हम खुद चुन के लाएँगे। कितने लोग बोलते हैं हम खुद चुनेंगे? नहीं, मतलब घर वाले बताएँगे और फिर हम छानबीन करेंगे, एक होता है। नहीं, हम खुद लेकर आएँगे।
अब्बा नहीं माना।
अब नहीं बने। कितने लोग खुद चुन के लाने वाले हैं? भाई ये होती है जनता। ओके चलो, एनीवेज, घर वालों ने अगर आपको कोई ऑप्शन दिया तो सीधा हाँ बोल दोगे क्या? नहीं। क्या करोगे बताओ? मल्टीपल सोर्सेस, छानबीन कहां से करोगे?
रिलेटिव
Look at the interest, look at the interest. अच्छा, सबसे पहले हम बोले पहला सोर्स हम मैच करेंगे Instagram. जो भी पर्सन है क्या देंगे? Instagram. अच्छा, Instagram पे क्या अच्छे से अच्छी बात हो, क्या एक्सपेक्ट करो, कैसा होना चाहिए? थोड़ी सुंदर फोटोज होनी चाहिए। Yes no? Interesting photos, interesting जगह घूम फिरा फिर रहा है, ऐसा होना चाहिए।
ये बोले लड़की के साथ नहीं होना चाहिए।
लड़की के साथ नहीं होना चाहिए। जो भी हो सिर्फ मेरा हो। देखो ऑनेस्टली बात हो, ऐसे उम्मीदों से कोई मतलब नहीं है। आज के जमाने में ऐसा होता नहीं है। हर किसी का पास तो होता ही है। मेरी भी शादी हुई तो मेरा भी पास था, तो इट्स ओके, करेक्ट, बहुत ही मजा आया, ठीक है। तो प्लीज बताओ, बोले क्या था पास, बताओ, बोले छोड़ो ये क्या रखा हुआ है। एनीवेज, आप Instagram से मैच करोगे। चलो आपको बायोडाटा मिला, कहां से मैच किया? Instagram, एक सोर्स हो गया। और
सीए होगा तो मेंबरशिप नंबर डाल के देखेंगे।
सीए होगा तो मेंबरशिप नंबर डालेंगे, भाई मर जाएगा मैडम आपके रिक्वायरमेंट। कहां से मैच करेंगे? सीए इंस्टीट्यूट की साइट से। और, और अगर उसके दोस्त होंगे तो दोस्तों से बात करेंगे कि भाई सही बंदा है, बंदी है कि नहीं है, जिंदगी झंड तो नहीं हो जाएगी। और
एक्स से बात करेंगे।
एक्स से बात करेंगे,
एरिया में जाएंगे सर्वे करने,
एक्स से बात करेंगे। कौन करता है भैया ऐसा?
सर्वे करने जाएंगे एरिया में।
हाँ भाई, लड़कियों के पास ज्यादा दिमाग है, वो बोले उसके एरिया का सर्वे करेंगे, मतलब नेबर से बात करेंगे, ऐसा रिलेटिव से बात करेंगे, ऑफिस वालों से बात करेंगे, कौन सी स्कूल है देखेंगे,
हाँ। इंसॉल्वेंट तो नहीं है।
इंसॉल्वेंट तो नहीं है।
इनको पैसे वाले लोग चाहिए। लड़कियां भाई सबसे कॉम्प्लिकेट होती है, इनको भी पैसा भी बहुत सारा चाहिए, लुक्स भी बहुत अच्छे चाहिए, फ्रीडम भी बहुत सारा चाहिए, सब चाहिए मैडम को। लेकिन मैं सच बता रहा हूं भाई, लड़कों केयरफुल रहना चाहिए, ठीक है। देखो आई रिमेंबर, uh, आर्टिकलशिप के लिए अपना रैंक वैंक आया तो आर्टिकलशिप के लिए सीवी डाला बहुत जगह, तो केपीएमजी में अपन ने मुंबई ऑफिस में सीवी डाला, तो अपन एक्सपेक्ट कर रहे थे भाई इंटरव्यू तो होना चाहिए। तो सीवी डालने के बाद में एक हफ्ता हो गया, अपन रोज फोन करते what is the status of my application, what is the status of my application. तो वो कुछ बता नहीं, बोले नहीं, बोले अभी, आ, कुछ होगा तो आपको कॉल आ जाएगा। फिर अपन विजिट भी करते थे, तो अपन गए विजिट करने के लिए, तो पता चला कि भाई अपॉइंटमेंट हो गए, आर्टिकल्स के अपॉइंटमेंट हो गए। शौक लगा अपने को लाइफ का, हो गए, अबे तुमने बुलाया भी नहीं बे, मौका तो देते इंटरव्यू का। तो मैंने बोला कि मैडम ऐसी वहां पे रेज्यूमे दे, कौन कौन सिलेक्ट हुआ बताएंगे। भाई जस्ट बाउंड्री पे पास हुए थे। मैं बोला भाई चलो ऐसा नहीं, कोई वो भी स्मार्ट हो सकते, लेकिन हमको मौका तो देते। तो लेकिन एक कॉमन सारी लड़कियां थी, तो, तो बोला हम लड़के हमने कोई गुनाह कर दिया जीवन में। फिर बोला मेरे को एचआर से मिलना है एक बार, see it's my first experience corporate world में, I want to understand what went wrong, मैंने क्या गलती की जीवन में, मैंने क्या गलत किया। लड़के भाई देखो ये चेंज वेंज अपने हाथ में नहीं रहता, अपन माइकल जैक्सन नहीं है, सोचना भी नहीं चाहिए। अच्छा कुछ लोग को समझा नहीं, कोई बात नहीं, ध्यान नहीं। So I went and spoke to the HR head, तो बोला मेरे को सिर्फ पांच मिनट बात करना है। बोले चलो ठीक है। बोले madam me and my friends applied, we had rank, so we are expecting at least a call. It's absolutely fine if we don't get selected, we understand there will be many और आपके जो क्राइटेरिया में सूट करता वो, लेकिन हमको कॉल भी नहीं आया, we were not even called. बोलते रिलैक्स, पानी पियो। बोले in corporate world we have to maintain proper balance between girls and boys in the office for the ecosystem. अगर सिर्फ बोले लड़के लड़के रहेंगे तो जंगली हो जाएंगे, सिर्फ लड़के लड़के हैं बोले तो ऑफिस जंगली हो जाएंगे, और अगर सिर्फ लड़कियां लड़कियां हैं तो बोले इतने झगड़ेंगे, इतने झगड़ेंगे, इतने झगड़ेंगे कि हमको पागल कर देंगे। बोले इसलिए हमको बैलेंस मेंटेन करना पड़ता है लड़कों में और लड़कियों में। और बोले honestly speaking number of girls candidate are less, so they are given more preference.
तो एक नया फियर अनलॉक हो गया भाई। अगर तुमको, अगर सब भाई ठीक है, तू भी पास हुआ वो भी पास हुआ, तुम सेम नहीं हो, वो तुमसे आगे है, उसको हमेशा प्रेफरेंस ज्यादा है, उसके केयर करने वाले बहुत सारे लोग हैं, नहीं है तो मिल जाएँगे, तेरे को कोई भाव भी देने वाला नहीं है, तो लड़को संभल जाओ, बराबर। क्या बोल रहे हैं? रैंक लाना कैंसिल, फिर क्या लाएगा तू? चलिए एनीवेज ध्यान देंगे। नाउ क्विकली अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स। अरे कौन से रिकॉर्ड्स? अकाउंटिंग रिकॉर्ड। आपको याद आनी चाहिए चार बातें। पहले गुणगान करेंगे किसका? अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स। इसको एग्जामिन करने कितने तरीके? तीन। पहला कौन सा? रीपरफॉर्मेंस, उसके बाद रिकंसिलिएशन, उसके बाद में एनालिसिस एंड रिव्यू। बहुत सिंपल सा। उसके बाद कौन सा एविडेंस? इंडिपेंडेंट एक्सटर्नल एविडेंस से मैच करना चाहिए। अल्टीमेट क्या होना चाहिए? कॉम्बिनेशन। एक ही चीज को जितने ज्यादा से से चेक करोगे तो आपका अश्योरेंस बढ़ेगा। Is this point clear? Yes no? Okay, आइए फटाफट। यही बात लिखी हुई है। अच्छा, ये ट्रायल बैलेंस ट्रायल बैलेंस कहां से आता समझ में आया मेरे को। ठीक है, ध्यान देंगे। Auditor majorly evaluates accounting records to obtain audit evidence. Major source of evidence कौन सा है? Accounting records. आप ये कर सकते हो, देखो मैंने अपनी खुद की एक फ्लो बनाया कि रीपरफॉर्म कर लो, आप रीपरफॉर्म कर सकते हो चीजों को, फिर आप क्या कर लो उसको रिकंसाइल कर लो, फिर क्या कर लो एनालिसिस एंड रिव्यू। फिर if above evidences are consistent, सब अगर एक में एक से मैच करेंगे तो हमारा भरोसा बढ़ जाएगा। भरोसा मतलब ही क्या होता है आपका? अश्योरेंस। अश्योरेंस आपका बढ़ जाएगा। इंडिपेंडेंट सोर्स से एविडेंस भी लेकर आओ, बहुत बढ़िया रहेगा। थर्ड पार्टी बाहर से कंफर्मेशन लेके आना, बाहर के एनालिस्ट की रिपोर्ट मिलती है बहुत बार, कंपनी के बारे में लोग लिखते हैं, ठीक है। आपको पता है क्रिसल क्या होता है? कभी सुना है? क्रेडिट रेटिंग एजेंसी नाम सुना है क्या? कहां सुना है? लॉ में, डिपॉजिट्स में, डिबेंचर्स में? यस नो। किसी भी कंपनी को अगर कभी डिबेंचर डिपॉजिट उठाना है तो पहले क्या करना पड़ता है? खुद का credit rating. Credit rating agency में कौन कौन आता है? पहले क्रिसल, फिर इकरा, फिर केयर, फिर Standards and Poor's, Dun and Bradstreet. ये सारे बहुत ज्यादा चार्टर्ड अकाउंटेंट्स को प्रेफर करते हैं। बोले एनालिसिस में सबसे स्ट्रांग कौन होते हैं? चार्टर्ड अकाउंटेंट्स। ये लोग रेटिंग करते हैं। सबसे भयंकर रेटिंग, अच्छी रेटिंग होती है ट्रिपल ए प्लस।
जिस कंपनी को ट्रिपल ए प्लस की रेटिंग मिल गई मतलब तुम्हारा पैसा सबसे ज्यादा सेफ है, डरने की बात नहीं है। इसलिए उनको कम इंटरेस्ट रेट पे डिबेंचर पे पैसा मिल जाता है। अरे रिस्क कम है इसलिए इंटरेस्ट रेट भी कम होता है, रिस्क बढ़ जाती है तो इंटरेस्ट रेट भी बढ़ जाता है। उनकी रिपोर्ट मिलती है, उनकी रिपोर्ट बहुत प्यारी होती है, डिटेल research होती है हर छोटी मोटी चीज पे कि ये कंपनी का फ्यूचर कैसा है, रेवेन्यू मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इनके खर्चे बढ़ेंगे कि नहीं बढ़ेंगे, कंपटीशन आने वाला है कि नहीं आने वाला है, गवर्नमेंट से कोई दिक्कत होंगी कि नहीं होंगी। Very good source of evidence, वो ले लो, ठीक है। Comparable data from competitor, competitor से मैच कर सकते हैं आप। फॉर एग्जाम्पल ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, अरे कौन सी इंडस्ट्री है? ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री। आपको पता है इंजन ऑयल है? अरे यस नो। इंजन ऑयल बनाने वाली एक कंपनी की बहुत सारी कंपनी, बहुत सारी कंपनी है, तो सबका ऑयल है, प्राइस थोड़ा आसपास होना चाहिए। कभी ऐसा होगा कि एक का सौ रुपए, सौ रुपए का हंड्रेड एम एल है और दूसरे का दो हजार रुपए का, नहीं, ऐसा होने वाला नहीं है। आप हमेशा जब हम बात करते हैं एक्सटर्नल सोर्स तो कंप्यूटर का डेटा लो, उसका डेटा और अपना डेटा मैच होता है कि नहीं होता है, आसपास है कि नहीं है। वही था इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल हमने बोल दिया, इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल हमने बोल दिया। जितने डिफरेंट नेचर और सोर्स के एविडेंस लाओगे अलग अलग सोर्सेस से, जितना वो मैच करेगा, ठीक है, उतना हमारा अश्योरेंस ज्यादा होगा, more and more assurance. Is this point clear? कौन सा ऐसे पढ़ रहे हैं? ऐसे 500। पहला टॉपिक कौन सा था? पहला कौन था? रोल ऑफ audit एविडेंस। अरे पहले क्या था? रोल ऑफ audit एविडेंस। उसके बाद था different types of audit evidence, correct. उसके बाद क्या था? ऑब्जेक्टिव। अरे फिर उसके बाद क्या था? ऑब्जेक्टिव। और फिर ऑब्जेक्टिव अभी क्या था? रोल ऑफ अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स, ठीक है, बस इतना काफी है। नाउ आइए, नाउ वी सी वेरी, बस अब आज के लेक्चर में हमको दो तीन टर्म्स पे डिस्कशन करना है। ये दो तीन टर्म्स अगर हमको समझ गई तो आप ये समझ जाओ कि पूरे स्टैंडर्ड्स एंड ऑडिटिंग का आपका बेस क्लियर है, ठीक है। चलिए ध्यान देंगे, आप लोग मुझे बताएँगे audit हम लोग करते हैं तो सिर्फ क्वांटम बेस्ड अमाउंट के पीछे भागते हैं कि साथ में रिस्क के पीछे भागते हैं? रिस्क के पीछे। We just don't run behind the amount कि बस बड़ा अमाउंट तो इसको ज्यादा चेक करेंगे, हम साथ में क्या देखते हैं? रिस्क। इसलिए हम लोग बोलते हैं कौन सा बेस्ड audit है? Risk based audit. आज, आज के जमाने में जितने भी मॉडर्न ऑडिट्स है, जितने भी मॉडर्न ऑडिट्स है, वो कौन से ऑडिट्स है? Risk based audit. Now अभी अगर रिस्क पता करना है तो एक प्रोसीजर परफॉर्म करनी पड़ती है, रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर। audit में सबसे पहले हम जाकर देखते हैं कि कौन से रिस्की एरियाज है, कहां कहां पे रिस्क है, क्योंकि हमको वहां पे मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी। तो रिस्क पता करने के लिए हमको कौन सी प्रोसीजर परफॉर्म करनी पड़ेगी? Risk assessment procedure. अब पहले मैं आपसे पैरेलल एग्जांपल लेता हूं, फिर आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा, ठीक है। थोड़ा इमेजिनेशन भी जोड़ देना। सपोज आप सोचते हो कि एग्जाम के बाद में, एग्जाम के बाद में आप, ठीक है, पुणे से लद्दाख बाइक ट्रैवल करना चाहते हो। ऊंची सोच रखो मैडम। बाइक ट्रैवल करना है तो कहां से कहां तक? पुणे से लद्दाख, ठीक है। मुझे बताओ, it is going to be a challenging journey, yes no? और आप और आपके फ्रेंड्स हैं कुछ, और बराबर हर बाइक पे दो दो लोग हैं, श्रद्धा अनुसार, जिसकी जैसी सोच, जिसको जैसा कंफर्ट लगता हो वैसा। ये तो अभी से ब्लश कर रहे हैं, वो खो गया इमेजिनेशन में, वापस आ जा तू, तेरा मन नहीं लगेगा क्लास में। ओके, नाउ टेल मी, अगर आपको पता लगाना है कि इस जर्नी में कहां कहां पे क्या-क्या चीजें गलत हो सकती है, कहां कहां पे क्या-क्या चीजें गलत हो सकती है, what challenge you are going to face, आप कैसे पता लगाओगे? अगर ये जर्नी की आपको प्लानिंग करनी है, चैलेंजेस देखने हैं, आप कैसे इसकी तैयारी करोगे मुझे बताओ। यस सर बोल रहे हैं सबसे पहले गूगल मैप्स पे जाऊंगा, I will see the distance, कितना डिस्टेंस है वो देखूंगा, कितना समय लगता है वो देखूंगा। और वेदर, सर बोल रहे हैं कि वेदर के साइड पे जाएंगे कि भाई ये जर्नी की डेट से तो वेदर कैसा रहेगा, ठीक है। हॉस्पिटल्स कहां कहां पे है, हम ये देखेंगे कि हमारा जो रूट है, जर्नी है, वहां पे हॉस्पिटल्स कहां कहां पे है, खा, खाना कहां खाएंगे,
रोड कैसी है?
रोड्स कैसे, what is the quality of roads. एक मिनट, हाँ।
Sir petrol pump.
पहले रूट देखेंगे।
पेट्रोल देखेंगे।
अनूप बोल रहा है बजट बनाएंगे, बजट, पैसा कितना लगेगा, पेट्रोल में कितना खर्चा, रहने खाने पीने का कितना खर्चा, उनके लिए कितना लगेगा वो भी वो खर्चा हमको देखना पड़ेगा, मेडिकल, ठीक है, हाँ। और हम, हाँ, पर डे प्लानिंग क्या क्या करेंगे, कैसे करेंगे, उसकी प्लान है। यस सर, बोलना भाई।
क्या वाप-, थोड़ा जोर से बोल। पास्ट एक्सपीरियंस, वेरी गुड। जो पहले जा चुका है, जो ये कर चुका है पहले, ठीक है, उससे हम लोग पूछे, तुम नालायक हो चुके, सम-, समझ रहे हो, तुम भ्रष्ट हो चुके, तुम्हारा दिमाग करप्ट हो चुका है, ठीक है। हम लोग जाकर देंगे जो पास्ट में ये कर चुका है, उससे पूछेंगे। अच्छा, यूट्यूब के कुछ वीडियोस देंगे, फिर कुछ आर्टिकल्स पढ़ेंगे। अरे आर्टिकल जो ये जर्नी कर चुके वो देखेंगे कि नहीं? Yes no? Okay listen guys, now understand. आप ये पूरे प्रोसेस में basically you are collecting lots of information, और you are collecting lots of information, और आप ये पूरी जर्नी को समझ रहे हो। You are collecting information and obtaining understanding. You are collecting information and obtaining understanding. आप ये देखना चाहते हो भाई, आप ये बहुत सारी जानकारी आप इकट्ठा करोगे, आप जाकर गूगल मैप पे जाओगे, फिर आप जाकर यूट्यूब वीडियोस देखोगे जो इन्फ्लुएंसर्स ने कर चुके हैं, फिर जो जा चुका है उससे बात करोगे, रूट देखोगे, कहाँ पे हॉल्ट लेना है वो देखोगे, वहाँ बीच में चंबल अंबल आता है, डाकू वाकू आ सकता है, अटैक हो सकता है, तो भाई दिन में ही ट्रैवल करना, वो देखोगे। यस नो, जो थोड़ा सेफ रूट है वो देखोगे कि भाई ठीक है। नाउ लिसन गाइज, ये आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हो एंड ऑब्टेनिंग अंडरस्टैंडिंग, इससे आपको बहुत सारी रिस्क मिलेगी। आपको कोई बताएगा कि भाई तुम्हारी गाड़ी खराब हो सकती है, इसके चांसेस है, तुम बुलेट लेके जा रहे हो, खराब होने के चांसेस है, तो पहले से ध्यान रख कहाँ कहाँ पे तेरे को शो आपको मैकेनिक्स वगैरह कहाँ पे मिलेंगे वो देख ले पहले एक बार, और साथ में कुछ ऑयल फॉयल स्टेपनी वेपनी का अरेंजमेंट हो सकता है तो वो देख लो साथ में। बोले ठीक है। फिर बोले तबीयत थोड़ी खराब हो सकती है तो दवाइयाँ साथ में रखनी चाहिए, खाने पीने कभी नहीं मिले तो आपके पास में आपका रेडीमेड फूड होना चाहिए। देख बजट का दिक्कत आ सकता है तो एक्स्ट्रा थोड़ा पैसा रखना चाहिए। तू लद्दाख जाएगा तो वहां पे ठंडी बहुत रहेगी तो गर्म कपड़े रखने चाहिए, and so on. Now guys listen, exactly on the same lines audit में भी, audit में भी जब हमको पता करना है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कौन से कौन से आइटम में कहां कहां पे गलतियां हो सकती है, we collect loads and loads of information about the entity, entity उसका एनवायरनमेंट, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम्स। हम बहुत सारी जानकारी इकट्ठा करते हैं कंपनी को लेकर। फॉर एग्जांपल सुन लीजिए, बहुत आसान। हम ये समझना चाहते हैं कि इनके मेन प्रोडक्ट्स कौन से हैं, इनके मेन प्रोडक्ट्स कौन से, साल भर बिकते हैं कि सीजनल है, वो समझना चाहते हैं। ये प्रोडक्ट ऑब्सोलीट हो जाते हैं क्या, ये प्रोडक्ट ऑब्सोलीट हो जाते हैं क्या, ये समझते हैं।
मार्केट में कंपटीशन कैसा चल रहा है वो समझते हैं कि नहीं मोनोपोली चल रही है कि ओलिगोपोली चल रही है कि मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन है या फिर परफेक्ट कंपटीशन है। अरे यस नो, हम ये समझना चाहते हैं कि एक कंपनी का प्रोडक्शन बढ़ता हुआ जा रहा है या फिर कम होता हुआ जा रहा है, लेबर कितने सेटिस्फाइड है, स्ट्राइक तो नहीं कर रहे, लेबर प्रॉब्लम्स तो नहीं है कंपनी में, एंड सो ऑन। जब भी हमको पता लगाना है कहां पे गलती हो सकती है, we collect loads and loads of information, loads and loads of information and obtain understanding. ये जानकारी इकट्ठा करके आपको पता चलेगा कि कॉम्प्लिकेशंस कहां है, प्रेशर कहां है, जजमेंट कहां है, और आपको मिल जाएगी रिस्क। अरे आपको मिल जाएगी रिस्क। फॉर एग्जाम्पल सुनिए, आपको पता चला कि ये लोग फैशन इंडस्ट्री में कपड़े बनाते हैं, फैशनेबल कपड़े। कौन सी इंडस्ट्री में? फैशन इंडस्ट्री में। भाई साहब ये लोग फैशन इंडस्ट्री में हैं और फैशन बहुत जल्दी क्या हो जाता है, आउटडेटेड है। मतलब अगर इनके इन्वेंट्री में ज्यादा माल रह गया थोड़े ज्यादा समय के लिए, छह महीने के लिए वगैरह, तो वो क्या हो जाएगा, आउटडेटेड। मतलब क्या हो जाएगा, ऑब्सोलीट। अरे क्या हो जाएगा, ऑब्सोलीट। मतलब क्या करना पड़ेगा हमको, इन्वेंट्री को राइट डाउन। सबको समझते हैं कि राइट डाउन? इन्वेंट्री की वैल्यू कम करते, अरे इन्वेंट्री की वैल्यू कम करते तो हमको राइट डाउन करना पड़ेगा। यस नो? अरे हमको पता चला कि ये लोग फैशन इंडस्ट्री में है, फैशन इंडस्ट्री में है, इन्वेंट्री ऑब्सोलीट हो सकती है, इन्वेंट्री ऑब्सोलीट हो सकती है, उसकी वैल्यू कम हो सकती है, मतलब इन्वेंट्री की वैल्यू गलत होने के चांसेस है। अरे समझ रहे हैं क्या? इन्वेंट्री की वैल्यू गलत होने के चांसेस। सपोज पता चला ये लोग मोबाइल फोन के एक्सेसरीज बनाते हैं, अरे मोबाइल फोन के एक्सेसरीज बनाते हैं, कवर बनाते हैं, हेडफोन्स बनाते हैं। अब मोबाइल फोन के जो आपके मॉडल्स है वो बहुत फास्ट चेंज होते हैं, तो उसकी एक्सेसरीज भी बहुत फास्ट चेंज होती है, तो वो भी कैसे हो जाएगी, ऑब्सोलीट। बॉस बहुत सिंपल है। Collects loads and loads of information about the entity and its environment. तुमको अपने आप दिक्कत वाली चीजें दिखने लगेगी और तुमको पता चलेगा कहां कहां पे गलती हो सकती है। अरे कहां कहां पे गलती हो सकती है, उसी को हम लोग बोलते हैं रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर। अरे क्या बोलते हैं, रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर। आइए देखिए, हम लोग यहां पे देख रहे हैं audit procedures, types of audit procedures.
audit प्रोसीजर्स में हम लोग देख रहे हैं टाइप्स ऑफ audit प्रोसीजर्स। किसी भी audit में इनिशियली आप जाते हो, इनिशियली आप जाते हो तो आप परफॉर्म करते हो risk assessment procedure, RAP, risk assessment procedure. ये बहुत सिंपल चीज होती है। हम यहाँ पे ढेर सारी collecting information and obtaining understanding, entity, market में कंपटीशन और उनके सिस्टम्स कितने अच्छे, internal control system. Risk assessment procedure is a very simple thing. Collect loads and loads of information and obtain understanding of the entity, environment और internal control system. Entity के बारे में जानो, प्रमोटर्स कौन है, कौन चला रहा है, क्या धंधा कर रहे हैं, बाहर एनवायरनमेंट कैसा है और कंपनी के अंदर इंटरनल कंट्रोल सिस्टम कैसी है। बहुत सिंपल है। एंटिटी के बारे में जानो, फिर उसके बाहर एनवायरनमेंट के बारे में जानो, फिर उसके अंदर इंटरनल कंट्रोल सिस्टम के बारे में जानो। ये सब देखने से आपको ऐसा पता चलेगा कि कहीं-कहीं पे बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेशंस है, कहीं-कहीं पे बहुत ज्यादा क्या है, कॉम्प्लिकेशन। जैसे लोग बहुत सारी चीजें इंपोर्ट करते हैं, इतने फॉरेन करेंसी, अलग-अलग देश इन्वॉल्व है, इतनी इतनी फॉरेन करेंसी इन्वॉल्व है, बोले बहुत कॉम्प्लिकेशन है फॉरेन करेंसी में। आपको कॉम्प्लिकेशंस मिल सकते हैं। आपको दिखेगा यार इनके ऊपर बहुत प्रेशर है, इनको प्रॉफिट दिखाने का बहुत प्रेशर है, इन्वेस्टर को बड़े-बड़े प्रॉमिसेस करके रखे हुए। या फिर आपको पता चलेगा बहुत सारे फाइनेंशियल आइटम में क्या है, जजमेंट्स, और आपको अपने आप सारे रिस्की एरिया मिल जाएंगे। अरे आपको अपने आप क्या मिल जाएंगे, रिस्की एरियाज। ठीक है, नाउ ध्यान दीजिए। अब बहुत सिंपल हमको पता चल गया, बस कुछ नहीं है, जानकारी इकट्ठा करो, understand entity and its environment, internal control system, आपको क्या मिल जाएंगे, रिस्क। नाउ गाइस, यहां पे एक बहुत प्यारी चीज, रिस्क को दो लेवल पे बांटते हैं, risk at financial statement level and risk at assertion level. पहले तो रिस्क निकाल के ढूंढ के लाते हैं, रिस्क को ढूंढ के लाते हैं और उसको फिर दो इसमें बांटते हैं। कौन सा बोलो, फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल और असर्शन लेवल। अब इसका मतलब हमको समझना है और बहुत प्यार मोहब्बत से समझना है, कोई हमको आगे नहीं बढ़ना, क्योंकि ये हमको समझ में आ गया तो सब हमको समझ में आ जाएगा। Now listen, I remember पहला मेरा audit का पहला दिन, मतलब पीडब्ल्यूसी में पहले सात दिन की ट्रेनिंग होती है। सात दिन की पहले ट्रेनिंग होती है कि आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे audit करना चाहिए। तो सात दिन की ट्रेनिंग के बाद जब मुझे सबसे पहले भेजा गया तो मेरे सीनियर ने बोला कि ये ले फाइल, ठीक है, और तब मुझे नाम आता है बीएएफ बोलते थे पीडब्ल्यूसी में, बिजनेस एनालिटिकल फ्रेमवर्क।
बहुत सिंपल शब्दों में एक फाइल थी और लगभग सौ पेज होंगे और बिजनेस जो कंपनी है जो है उसकी पूरी इंफॉर्मेशन थी, पूरी इंफॉर्मेशन वहां पे दी हुई थी, हिस्ट्री दी हुई थी, प्रेजेंट दिया हुआ था, एनवायरनमेंट दिया था, इंटर्न सिस्टम एंड सो ऑन। मेरा पहला काम था उसको पढ़ना। बोले इसको अच्छे से पढ़ ले, ये तेरा पहला स्टेप है। दैट वाज नथिंग बट कि तू इंफॉर्मेशन ऑब्टेन कर ले, तेरे को अपने आप प्रॉब्लम वाली चीज समझने लग जाएगी, तेरे को रिस्क पता चल जाएगी। नाउ लिसन, अगर आपको कोई ऐसी रिस्क मिलती है, अगर आपको कोई ऐसी रिस्क मिलती है जिसके वजह से, जिसके वजह से पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कहीं पर भी कुछ भी गलती हो सकती है, कहीं पर भी कुछ भी गलती हो सकती है, तो उसको बोलते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल रिस्क। क्या बोलते हैं उसको? Financial statement level. देखो मैं ढेर सारे एग्जांपल देता हूं। ये कंपनी का मैनेजमेंट निकम्मा नालायक के चोर लोग हैं, इसमें से कुछ लोग, दस में से दो तीन लोग चोर है। ये किधर भी चोरी कर सकते हैं। सौ रुपए के परचेस के जगह दो सौ रुपए का पेमेंट कर डालेंगे। ये परचेस में भी गलती कर सकते हैं। दो लाख का गुड्स पचास हजार में बेच सकते हैं, सेल्स में गड़बड़ कर सकते हैं लोग। ये लोग परचेस के थ्रू चोरी कर सकते हैं, सेल्स के थ्रू चोरी कर सकते हैं, सैलरी के थ्रू चोरी कर सकते हैं। अरे समझ रहा मैं क्या बोल रहा हूं? सौ रुपए की चीज को दो सौ में खरीदना मतलब क्या है? कंपनी को नुकसान है। कंपनी से चोरी कर ली तुमने, कितने रुपए? सौ रुपए। अरे सबको समझ रहा है क्या? ये कहीं पर भी गड़बड़ कर सकते दो तीन लोग। कंपनी के मैनेजमेंट में तीन लोग ऐसे हैं जो बहुत ही निकम्मे नालायक है, मार्केट रेपुटेशन खराब है, कहीं पर भी चोरी कर सकते हैं, परचेस में, प्रोडक्शन में, सेल में, सैलरी में, टैक्सेस में, कहीं पर भी, कहीं पर भी गलती हो सकती है। तो इन लोगों के वजह से जो रिस्क है वो कौन से लेवल की रिस्क है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल। कहीं पर भी गड़बड़ हो सकती है। और एग्जाम्पल, इस बार कंपनी शिफ्ट कर रही है एएस से इंड एएस, एएस से इंड एएस। छोटी कंपनी को क्या लगता है? AS. AS stand for accounting standard. बड़े कंपनी को क्या लगता है? Ind AS, Indian accounting standard. They are shifting from AS से इंड एएस। अभी तक के सारे इनकम एक्सपेंस एसेट लायबिलिटी किसमें थे? एएस पे। अब किस पे शिफ्ट कर रहे हैं? इंड एएस में। हर आइटम में चेंजेस करने पड़ेंगे, यस नो। ये चेंजेस कॉम्प्लिकेटेड होंगे, यस नो। गलती होने के चांसेस ज्यादा है कि कम है? ज्यादा है। कहीं पर भी गलती हो सकती है, yes no. Financial statement level risk है कि एक स्पेसिफिक रिस्क है? Financial statement level risk. अगर ओनर में कुछ चोर लोग हैं, कहीं पर भी गड़बड़ हो सकती है, कौन सी risk? Financial statement level risk. अरे यस नो।
एएस से इंड एएस शिफ्ट हो रहे हैं, कौन सी रिस्क है? Financial statement level risk. Do you agree with me? Okay, और सुन लो भाई, ये अपना अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर का वर्जन चेंज कर रहे हैं। क्या चेंज कर रहे हैं? वर्जन। ये 5 नंबर वर्जन पे चलते थे, अब एकदम भयंकर चेंज कर रहे थे, दे आर गोइंग टू 15। बोले सालों से इन्होंने अपडेट नहीं किया था, सालों से अपडेट नहीं किया था। इनके एम्प्लॉयज ट्रेंड होंगे कौन से वर्जन में?
पाँच
5। अब किस पे जा रहे हैं? 15। एम्प्लॉयज के हाथ से गलती हो सकती है, नए सॉफ्टवेयर में गलती हो सकती है, कहीं पर भी गलती हो सकती है।
हाँ। Yes sir. Yes sir.
वापस कौन सी रिस्क है? Financial statement level risk. अरे वापस कौन सी रिस्क है?
फाइनेंस।
Financial statement level risk. बात समझ रहे क्या?
हाँ।
ठीक है। पता चला इनका अकाउंट्स हेड निकम्मा है, एमडी का साला है, कुछ नहीं आता इसको, इसको बिठा दिया है, इसको अकाउंटिंग पॉलिसी सिलेक्ट करना आता ही नहीं है, इंप्लीमेंट करना आता ही नहीं है, पता नहीं कहां कहां पे गलत पॉलिसी डालेगा, कहीं पर भी गलती हो सकती। कौन सी रिस्क है?
फाइनेंशियल।
Financial statement level risk. आइए लिखिए मेरे साथ साथ। When risk is such that misstatement, misstatement मतलब mistake, misstatement can happen in any part, any part of financial statement. It is called financial statement. It is called financial statement level risk. Examples के तौर पे few unethical key management person, कुछ अनएथिकल लोग मैनेजमेंट में बैठे हुए हैं, कहीं पर भी गलती हो सकती है। Change from AS to Ind AS, कहीं पर भी गलती हो सकती है।
टेक्निकल
अपग्रेड, अपग्रेड ऑफ सॉफ्टवेयर, कहीं पर भी गलती हो सकती है। इनकॉम्पिटेंट अकाउंट्स हेड, कहीं पर भी गलती हो सकती है। आप कंपनी में जाओगे, कंपनी को बहुत अच्छे समझोगे, कंपनी के बाहर की ये समझोगे, अंदर की ये समझोगे, समझते समझते आपको कुछ ऐसी रिस्क मिलेगी कि कहीं पर भी गलती हो सकती है। तो वो कौन सी रिस्क है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल रिस्क। और अभी असर्शन का मतलब समझाऊँगा, और अगर आपको ऐसा पता चला कि एक पर्टिकुलर पॉइंट में गलती हो सकती है, पर्टिकुलर पॉइंट में गलती हो सकती है, तो वो कौन सी रिस्क है? असर्शन लेवल रिस्क। अभी मैंने असर्शन बताया नहीं, बताऊँगा, लेकिन लेट्स कंपेयर देम, फिर असर्शन के अंदर हम और चलेंगे। नाउ लिसन, ध्यान दीजिए। आपको पता चला कि कंपनी की इन्वेंट्री ऑब्सोलीट हो सकती है, अनवे-, कंपनी की इन्वेंट्री ऑब्सोलीट हो सकती है, मतलब हो सकता है कि इन्वेंट्री की वैल्यू हमको राइट ऑफ करना पड़े, वैल्यू राइट ऑफ करना पड़े। आपको एग्जैक्टली पता है कहाँ पे गलती हो सकती है, कहाँ पे? इन्वेंट्री में। तो ये असर्शन लेवल रिस्क होगी। कौन सी रिस्क होगी? असर्शन लेवल। आपको एग्जैक्टली पता है कि इस पॉइंट में यहाँ पर ये गलती हो सकती है, inventory can be over valued, inventory can be over valued, तो वो कौन सी रिस्क है? असर्शन लेवल रिस्क है। और एग्जांपल सुनो, कंपनी ने ऐसे जगह पे प्रॉपर्टी खरीदी है जहाँ पे लीगल डिस्प्यूट्स बहुत है, जहाँ पे लीगल डिस्प्यूट्स बहुत है। हो सकता प्रॉपर्टी है लेकिन उसका टाइटल क्लियर, अरे टाइटल क्लियर ना हो, आपको पता है एग्जैक्टली प्रॉपर्टी के ओनरशिप में गड़बड़ हो सकती है, प्रॉपर्टी के ओनरशिप में गड़बड़ हो सकती है। वो कौन सी रिस्क है? असर्शन लेवल रिस्क। जब आपको पता होता है कि ये फाइनेंशियल आइटम के ये पर्टिकुलर पॉइंट में गलती हो सकती है, तो वो कौन सी रिस्क है? असर्शन लेवल रिस्क। जो आपको स्पेसिफिक पता हो ये आइटम के ये पॉइंट में रिस्क है, that is a assertion level risk. और एग्जांपल सुन लो, आपको लग रहा है कि कंपनी ने मार्च के महीने में फेक सेल्स लगाए हैं, मार्च के महीने में फेक सेल्स लगाए ताकि टर्नओवर बढ़ जाए। आपको पता है एग्जैक्टली सेल्स में मार्च में फेक सेल हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं? फेक सेल हो सकते हैं। ये आइटम में यहाँ पे ये गलती हो सकती है, कौन सी रिस्क है? अरे कौन सी रिस्क है? असर्शन लेवल रिस्क।
जब रिस्क ऐसी है आपको पता है ये फाइनेंशियल आइटम के ये पर्टिकुलर पॉइंट में गड़बड़ हो सकती है, that is a assertion level risk. तो बोले रिस्क को बांट दो दो लेवल में, कौन सा? फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल रिस्क और असर्शन लेवल रिस्क। एक पैरेलल एग्जांपल है तो एकदम क्लियर हो जाएगा। 26 जनवरी और 15 अगस्त ये इंडिया के लिए बहुत बड़े दिन है, बहुत बड़े दिन है। एक दिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना और एक दिन हमको इंडिपेंडेंस मिला। जो हमारे दुश्मन हैं, जो हमको नीचा दिखाना चाहते हैं, वो इन दिन को टारगेट करेंगे। और देखना इसके आसपास और ये दिन के आसपास, ये दिन में जैसे हमारे रेड फोर्ट पे अटैक हुआ था, जो भी फार्मर्स और बहुत से अटैक हुआ था, इट वाज फिफ्टींथ ऑफ अगस्त। ये दो ऐसे दिन है कहीं पर भी कुछ भी गलत हो सकता है। पूरी हमारी एजेंसीज, पूरी पुलिस, सारे हमारे एजेंट्स, हर कोई बहुत ज्यादा अलर्ट पे रहता है। मतलब 10-15 दिन पहले से बहुत ज्यादा अलर्ट पे रहता है, इंटेलिजेंस कुछ भी गलत नहीं होना चाहिए। तो ये एग्जाम्पल है कौन से रिस्क का? नहीं, हम कहीं पर भी गलती हो सकती है पूरे देश में, पूरे देश में कहीं पर भी गलती हो सकती है, that is a financial statement level risk. लेकिन जब कश्मीर में बर्फ पिघलती है और हमको पता है कि अब टेररिस्ट, बर्फ पिघल रही है, अब टेररिस्ट आएँगे और एग्जैक्टली यहां से आएँगे और कश्मीर में यहां पे जाके आतंकवाद को बढ़ाएँगे, तो वो कौन सी रिस्क है? असर्शन लेवल रिस्क। रिस्क को ऐसा बांटना जरूरी है क्योंकि दोनों को, दोनों में रिस्पॉन्स अलग रहेगा, दोनों में रिस्पॉन्स अलग रहेगा। अरे do you agree with me? Yes no? थोड़ा सा असर्शन लेवल रिस्क के बारे में लिखते हैं, आइए। अभी किसके बारे में लिखा था? फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल रिस्क। ये इसकी टेक्निकल डेफिनेशन नहीं है, मैं आपको समय आने पे सारी टेक्निकल चीजें भी बताऊंगा। Assertion level risk, if risk is such that we know exactly this financial item and this point can go wrong, हमको पता है एग्जैक्टली इस फाइनेंशियल आइटम में ये गलती हो सकती है, it is called assertion level risk.
ऑनलाइन डाउट है, financial statement level risk ultimately तो फाइनेंशियल आइटम पे इंपैक्ट डालेगी, बिल्कुल सही है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल पे अगर रिस्क ज्यादा होगी तो वो ऑटोमेटिकली असर्शन लेवल रिस्क को बढ़ा देगी। सर मतलब आपको पता है कि अकाउंट्स हेड गधा है, कौन सी रिस्क है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल रिस्क। कहीं पर भी गलती होने के चांसेस है। उस वजह से अब जो असर्शन में गलती होने के चांसेस पहले 10% थे तो वो बढ़ के कितने हो जाएँगे? 20%। Definitely financial statement level risk है, उससे अपने आप थोड़ा पुश होता है। कौन सी रिस्क? असर्शन लेवल रिस्क। अब सुन लीजिए क्विकली, audit में हम लोग जाते हैं, इनिशियली कौन सा प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं? Risk assessment procedure. अरे क्या परफॉर्म करते हैं? Risk assessment procedure. That is nothing but collecting information and obtaining understanding. अरे that is nothing but collecting information and obtaining understanding. अपने आप आपको रिस्की एरियाज नजर आते रहेंगे, ठीक है। रिस्क कितने लेवल की है? दो। कौन से? फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल और कौन सा? असर्शन लेवल। कहीं पर भी गलती हो सकती है तो वो क्या है? Financial statement level. और आपको पता है ये आइटम के इस पॉइंट में गलती होगी, that is a assertion level. Sir ऐसा क्यों किया हमने? आपको क्या लगता है ऐसा क्यों किया? Why we did this? क्योंकि दोनों को डील करने का तरीका अलग है। अगर आपको लगता है पूरा असाइनमेंट ही रिस्की है, ए चल बेटा 10 लोग थे टीम में, 10 का 15 कर, टीम को स्ट्रांग बना। यहां पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल रिस्क ज्यादा है, रिस्क ज्यादा है, कहीं पर भी गलती हो सकती है। 10 लोग थे, कितने कर? 15। पहले हम सोचे थे 50% सीनियर जाएंगे और 50% जूनियर जाएंगे, चेंज कर 75% सीनियर, 25% जूनियर। पहले हमने बोला था कि हम सिर्फ हर शुक्रवार को आके सुपरविजन करेंगे, जो मैनेजर आएगा वो सिर्फ कब आएगा? शुक्रवार को, हफ्ते में एक दिन। चेंज कर, चल चल चल, हफ्ते में 2 दिन, हफ्ते में 2 दिन। अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल रिस्क है तो बहुत खतरनाक है, बहुत ही खतरनाक है, कहीं पर भी गलती हो सकती है। पूरी टीम को स्ट्रांग बनाओ भाई। इस audit को हमको थोड़ा केयरफुल लेना पड़ेगा। ये सारे डिसीजन एसोसिएट डायरेक्टर्स और पार्टनर्स लेते हैं। नहीं बोले इस असाइनमेंट की फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल रिस्क ज्यादा है, टीम को थोड़ा सा बढ़ाओ, सीनियर को बढ़ाओ, सुपरविजन बढ़ाओ, और यहाँ पे सबको बोलो अगर अलर्टनेस का लेवल पहले नॉर्मल रहता होगा तो यहाँ पे अलर्टनेस का लेवल हाई कर दो। हर चीज को यहाँ पे चेक करना जरूरी है क्योंकि कहीं पर भी गलती हो सकती है। तो जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल रिस्क होती तो पूरे टीम को स्ट्रांग बनाते, तो पूरे टीम को स्ट्रांग बनाते। अगर असर्शन लेवल रिस्क है तो डेटर में गलती हो सकती है क्या? तो सिर्फ जाके कहां चेकिंग कर, डेटर। इन्वेंट्री में गलती हो सकती है क्या? तो जाके ज्यादा चेक किसको कर, इन्वेंट्री। प्रॉपर्टी के ओनरशिप में गलती हो सकती है क्या? तो जाके ज्यादा क्या चेक कर, ओनरशिप। सेल तेरा फेक हो सकता है क्या मार्च के महीने का? तो जाके जा चेक कर कौन सा, मार्च का। दोनों में हमारा अप्रोच अलग हो जाता है, बदल जाता है। अरे यस नो, फॉर एग्जाम्पल आप लोग भी ठीक है, अगर कोई बच्चा बोलता है कि सर मेरा जो ओवरऑल, ओवरऑल मेरा कंसंट्रेशन का लेवल है उसमें दिक्कत है, तो कोई भी सब्जेक्ट में गड़बड़ हो सकती है। कौन सा रिस्क है? Financial statement level. Concentration level थोड़ा कम चल रहा है मेरा, सबके फेजेस होते हैं, कोई चिंता की बात नहीं है। सर सच बताता हूं, फोन के ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है मेरा। जब तक क्लास में तो फोन दूर होता है, क्लास के बाद और क्लास के पहले हर बार कंटिन्यूस में किस पे होता हूँ? फोन पे। भयंकर टाइम किलिंग हो रही है। कौन सी रिस्क है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट। मैंने कई, मैंने कोई भी सब्जेक्ट में दिक्कत जा सकती है, that is financial statement level. बोले सर मेरी हैंडराइटिंग स्लो है, वापस पूरे सब्जेक्ट्स में, सब्जेक्ट्स को मैं स्पेसिफिक मांग रहा हूं, तो कौन सा? Financial statement. लेकिन कोई मुझे बोलेगा कि सर कॉस्टिंग में, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग के अंदर मेरे को दिक्कत है, एग्जैक्टली यहां दिक्कत है, कौन सी रिस्क है? असर्शन लेवल रिस्क है। भाई कसम से बोलता हूं, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग
अभी हमारी वही टेस्ट है।
अपना, अपन रैंक होल्डर थे इसलिए, लेकिन अपन ने इंटर में कॉस्टिंग कितने मार्क का सॉल्व किया था? 56, 40 आए थे मेरे को, 56 मार्क का सॉल्व किया था और 40 आए थे। कुछ सब्जेक्ट एक तरफा चलते थे, कुछ सब्जेक्ट एक तरफा चलते थे। मैं ये बोलना चाहता हूं किसी का कोई सब्जेक्ट वीक है तो घबराने की जरूरत नहीं है। मैक्सिमम बच्चों का कोई ना कोई एक सब्जेक्ट वीक होता है, आपको डरने की जरूरत नहीं है। कभी किसी दिन आपका 56 मार्क का सॉल्व हो तो भी तुम पास हो सकते हो, ठीक है, घबराने की जरूरत नहीं है। और अगर उससे ज्यादा सॉल्व हुआ है तो पक्का फिर पास तो हो ही सकते हैं।
नाउ गाइस, ये मैंने आपको देखो, मैंने अभी आपको बताया दो तरह के रिस्क है, कौन सी? Financial statement level and assertion level. उसका मैंने पैरेलल एग्जांपल दिया, पहले देश के सिक्योरिटी का और फिर आपका भी, क्योंकि दोनों में हमारा अप्रोच कैसा है, बदल जाता है। यहां तक की बातें क्लियर है? अरे यस नो, अरे yes no, okay very good. Now listen, अब एक बार हमको रिस्क पता चल गई, एक बार हमको रिस्क पता चल गई और हमको पता चल गई कि कहां पे गड़बड़ हो सकती है, हम परफॉर्म करते फर्दर audit प्रोसीजर। हम क्या परफॉर्म करते हैं? Further audit procedure. आइए, एक बार हमको रिस्क पता चल गई, हमको पता चल गया कि कहां पे गलती हो सकती है, we go and perform further audit procedure, FAP. Risk पता करना RAP, that is risk assessment procedure. एक बार पता चल जाए कहां पे गलती हो सकती है, क्या परफॉर्म करेंगे? Further audit procedures. देखो मोटा मोटी भी मतलब समझो, टेक्निकल में और जाएंगे आगे। नाउ लिसन, अब आपको एक बहुत प्यारा एग्जांपल दे रहा हूं, सुन लीजिए। और मैंने बोला आज के लेक्चर में इसमें हमको कंफर्ट आ गया तो हम बहुत बड़ी जंग जीत गए, फिर audit में कुछ पढ़ाने को है ही नहीं, कुछ भी, ठीक है। अरे ऐसा बोलना पड़ता, ओके, ऐसा होता तो बात ही क्या थी। नाउ लिसन गाइस, ध्यान दीजिए। नाउ आप कंपनी, अब इमेजिन करें थोड़ा, आप कंपनी में गए और कंपनी की जानकारी ले रहे हैं, कंपनी की जानकारी ली, इकोनॉमी की जानकारी ली, कंपनी के अंदर कामकाज की जानकारी ली, आप जानकारी ली आपने, जानकारी लेने के बाद अपने कैबिन में आकर बैठे, आपके टीम के चार लोग बैठे और डिस्कशंस कर रहे हैं, डिस्कशन कर रहे हैं और डिस्कशन में एक बात निकल कर आई कि बोले ये इंडस्ट्री भयंकर रिसेशन में गई है अभी, it is going into recession. बोले ऑलरेडी तीन महीने से रिसेशन चल रहा है, ऑलरेडी तीन महीने से रिसेशन चल रहा है और तीन चार महीने भयंकर रिसेशन चलने वाला है, इनफैक्ट एक साल तक हो सकता है। तो जब हम लोग रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर, जब हम लोग रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर परफॉर्म कर रहे थे तो हमको किसकी जानकारी मिली? रिसेशन की। अरे किसकी जानकारी मिली? रिसेशन की। अब मैं चाहता हूं कि आप थोड़ा सा सोचो, आप जो इतने होनहार, बुद्धिमान और शक्तिमान हैं, आपको हर जानकारी लेने के बाद सोचना पड़ता है फाइनेंशियल आइटम में क्या गलती हो सकती है। आप मुझे बताओ, अगर कोई कंपनी रिसेशन में जाएगी तो उनको कहां पे नुकसान हो सकता है, कौन से फाइनेंशियल आइटम में दिक्कत जा सकती है?
आइडल रह सकता है।
तो बोल रहे सेल्स में दिक्कत जाएगी, सेल्स कम हो जाएँगे, गिर जाएँगे। अरे यस नो, सेल्स कम हो जाएँगे, ओके, सेल्स कम हो जाएँगे, गिर जाएँगे, ये दिक्कत जाएँगी, हो सकता है वो फेक सेल्स करने की कोशिश करे।
एनआर एनआर जाएगी
अरे यस नो, और इन्वेंट्री वैल्यूएशन, इन्वेंट्री का वैल्यू गिर जाएगा, इन्वेंट्री क्या हो जाएगी, ऑब्सोलीट। तो हो सकता है कि इन्वेंट्री को राइट ऑफ करना पड़े, हो सकता है inventory is over valued, inventory is over valued, very good. और
बहुत ज़्यादा बैड डेट होना क्योंकि रेसेशन आ गया है तो
ओके, लोन रिपे नहीं कर पाएँगे। और बैड डेट्स,
बैड डेट
एसेट्स का वैल्यूएशन
बैड डेट्स, बहुत से लोग पैसा डुबाएँगे, अरे बहुत से लोग पैसा डुबाएँगे, तो क्या लगेगा, provision for doubtful debts, provision for doubtful debts, loan repay नहीं कर पाएँगे बोल रहे, लोन रीपे नहीं कर पाएँगे, ओके।
assets एसेट्स
और
एसेट्स का वैल्यूएशन होगा।
एसेट्स की वैल्यू कम हो रही है, उसको राइट ऑफ करना पड़ेगा, एसेट की वैल्यू राइट ऑफ करना पड़ेगा। मैं बोलता हूँ प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसे ही होता है, जानकारी इकट्ठा करते और सोचते कहाँ पे गलती हो सकती है। अब मैं अपने ये डिस्कशन में तीन एरिया को आइडेंटिफाई करता हूँ, रिस्की एरिया। नंबर वन, सेल भयंकर गिर सकता है, ये लोग मैनिपुलेशन करके फेक सेल्स दिखाकर सेल्स को बढ़ाने की कोशिश कर सकते हैं। रिस्क कहाँ पे? सेल्स में। अरे रिस्क कहाँ पे? सेल्स में। दूसरा, इन्वेंट्री की वैल्यू कम हो सकती है, गिर सकती है इन्वेंट्री, तो सेल्स कहाँ, इन्वेंट्री को राइट ऑफ करना होता है, रिस्क कहाँ पे? इन्वेंट्री में। डेटर पैसे डुबा सकते हैं, अरे डेटर पैसे डुबा सकते हैं, तो रिस्क वहां पे किसमें वापस? डेटर में। क्विकली मुझे बताओ कितने एरिया में रिस्क मिली? तीन। कौन सा? सेल्स, फिर इन्वेंट्री, फिर डेटर्स।
bad debt provision.
यस नो? अरे यस नो।
Yes sir.
अब ध्यान दो, लिसन, इसमें से एक एरिया पकड़ते हैं, डेटर। कौन सा? डेटर। हम उनको पूछते हैं भाई लास्ट टाइम रिसेशन कब आया था? बोले लास्ट टाइम रिसेशन आया था आज से आठ साल पहले। आठ साल पहले रिसेशन आया था, तब कितने लोगों ने पैसे डुबाए थे? बोले फिफ्टी परसेंट। रिसेशन कब आया था? आठ साल पहले। कितने लोगों ने पैसे डुबाए थे? फिफ्टी परसेंट। बोले इस साल डेटर कितने हैं? बोले पांच सौ करोड़।
ढाई सौ
पिछले बार रिसेशन आया था तो डेटर्स में फिफ्टी परसेंट डेटर ने पैसे डुबाए थे। इस बार डेटर कितने हैं? पांच सौ करोड़। कितने पैसे डूब सकते हैं? ढाई सौ करोड़। भाई साहब ढाई सौ करोड़ का लॉस हो सकता है किसमें? डेटर में। तो हमको प्रोविजन कितने करोड़ का लगा? ढाई सौ करोड़ का। बोले तुमने प्रोविजन कितना बना कर रखा है? पचास करोड़ का।
There is a risk that provision for doubtful debt is wrong by 200 crores, by 200 crores. Quickly, provision कितना बना के रखा है? 50 करोड़। और कितना लग सकता है? 250 करोड़। Provision for doubtful debt कम है, कितने करोड़ से? 200 करोड़ से। 200 करोड़ के गलती होने के चांसेस है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट में 200 करोड़। अरे समझा के भाई? अरे यस नो? Now listen sir, जागो। देखो थोड़ा इधर उधर, इसलिए ठीक है, क्लास के लिए हमने पूरी एनर्जी को बचा के रखना चाहिए, ठीक है, ध्यान देंगे। लिसन, देखो मैं बताऊं मेरे साथ क्या होता था। मैं मेरे क्लास में बहुत सोता था, बहुत, लेकिन क्यों सोता था वो समझ जाओ तो फिर तुम नहीं सोओगे। अपन 8 9 10 बोर्डिंग स्कूल में थे and it was like a military school only. तो वहां पर पहले जितने भी इविल एलिमेंट्स हुआ करते थे, इंश्योर करना पड़ता वो सो गए, फिर तुम सो, नहीं तुम्हारे चेहरे पे पॉलिश लग सकती है, ठीक है, पेस्ट लग सकता है, शेविंग कुछ भी लग सकता है, करेक्ट। तो पहले सबको सुला के सोना पड़ता था, भाई सब सो गए, नालायक लोग सो गए तो फिर अपन सोने जाओ। तो इस चक्कर में रात के साढ़े बारह एक बज जाते थे, ठीक है भाई, 8 9 10 में साढ़े बारह एक भी बड़ी चीज़ होती है। तुम नालायक वाले, हम 3 बजे सोते, 4 बजे सोते, उसको सुला के सोते। फिर सुबह साढ़े पाँच बजे उठना था। हमारे हेड थे brigadier Pasokar, and he was साढ़े पाँच बजे ट्रेनिंग। भाई ठंडी के दिन हाफ पैंट पहन के हम कुड़कुड़ कर रहे हैं, इतना अंधेरा, खुद के हाथ पाँव नहीं दिख रहे भाई, इतने अंधेरे में हम खड़े वहां पे जैसे तैसे। तो सोए हैं रात को 1 बजे, उठ गए सुबह साढ़े पाँच बजे, नींद तो हुई नहीं है। और उसमें भी फिर फिजिकल ट्रेनिंग शुरू। अब कैसे, सपोज ग्राउंड है, ग्राउंड के बोले कि भाई 8 राउंड लगाने हैं, 8, तो अपने ऐसा बंदा कैसा पहले में अपना दूसरा हो जाता, दूसरे में चौथा हो जाता, चौथे फिर चौथे में सातवां हो जाता, खत्म, ऐसा निपटा देंगे भाई, इतना कौन दौड़ेगा। ऐसा नहीं, मैप बनाएंगे, मैप बनाएंगे पूरे, जो, अ, पीटी वाले सर रहते हैं वो मैप में पूरा दौड़ाएंगे 10 किलोमीटर। पागल हो गए क्या तुम, पागल हो गए, 10 किलोमीटर मतलब उसमें तुम शॉर्टकट मार नहीं सकते। तो आदमी इतना भाग रहा है, अच्छा स्लो भी नहीं भाग सकते, अगर तुम स्लो भागे तो नाश्ते का टाइम खत्म हो जाएगा।
तो भाग भाग मिल्खा भाग, अरे भाई भाग, तो इतना भागे औकात के बाहर, कोई जान बची नहीं है। And then you enter the mess, and that was a mess. मतलब इतने नालायक बच्चे वहां के। एक्चुअली पहले से idli, idli suppose to be soft, suppose to be, यहां तो दबे ही ना भाई, ये कौन सी इडली है, क्या है इसको? एक काम करो, इसको इडली मत बोलो, जो भी है बोलो, इडली मत बोलो, ठीक है, हाँ भाटा। तो भाई पत्थर। अच्छा वहां पे ये जो वहां पे मेल ईगो, अल्फा मेल सबको बनना है, अल्फा भी सब, तो भाई वहां पे लोग तीस-तीस इडली खा रहे हैं और सांबार जग से पी रहे हैं, ये बताने के लिए कि हम कितने स्ट्रांग हैं। ऐसे एटमॉस्फेयर में कुछ भी कर लो, यू ओवर ईट। अब भाई रात को नींद हुई नहीं है, भागे औकात से ज्यादा है, खाए भी औकात से ज्यादा है। Any professor, any professor, any subject, ठीक है, it is matter of first five minutes, Taori is going to sleep. भाई अपन ने इतनी मार खाई है और पूरी बॉयज क्लास थी, ठीक है। अरे रे अरे, कुछ लोग के आंसू आ गए, सर आपके साथ बहुत बुरा हुआ। सिर्फ एट नाइन टेन था, ऐसा मत समझो, इलेवन ट्वेल्थ बाकी सब भी था मेरे पास, हाँ वो बाद में। ना लिसन, फिर वहां पे अपन ने सोने के नए नए तरीके निकाल लिए थे, ऐसे बेंच नीचे पेन फेंकना, नीचे पेन लेने के ना नीचे ढेर, हाँ, बोले ये ऊपर ही नहीं आ रहा। फिर बच-, पूरी बॉयज क्लास बच्चों को मजा आ रहा, सर सो गया सो गया, मारो इसको, ठीक है। फिर हेडेक है तो ये बोल के हॉस्टल में जाके सो जाना, वो तो बहुत ही कॉमन था, ठीक है। और लेकिन अपन टॉप थ्री में रहते थे, अपन सोते सोते सुनते थे, करेक्ट। तो कभी भी ऐसा किसी को लगे, it is, it can happen, ठीक है। अभी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में क्या है, बहुत सारा लिखने को रहता है, बहुत सारे कैलकुलेशन रहते हैं, और बच्चों को कैलकुलेशन करने में बहुत ही मजा आता है। Hundred plus hundred is two hundred, two hundred plus two hundred four hundred, अरे इतना मजा आता लोगों को कैलकुलेशन, यस सर समझ गया मेरे को, दो सौ प्लस दो सौ चार सौ होते, yes I have done it. यहाँ साला किसको ऐड करूं, रिस्क को ऐड करूं क्या प्रोसीजर के साथ, कुछ समझ में नहीं आ रहा मेरे को। लिखने को बहुत कुछ रहता, फिर भी अपन लिखते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसा कुछ लगा, अपन ने पांच दस मिनट झपकी मारने का, फिर सीरियल वही चलता है, हाँ समझा मेरे को, तू पढ़ा, ठीक है, ध्यान देंगे। Now listen, come back.
ठीक है, ध्यान दीजिए। नाउ लिसन, डेटर में 200 करोड़ की गलती हो सकती, कितनी? 200 करोड़। अब सुनिए, if you are very intelligent, if you are very intelligent, अगर सर ने पूरे चार्ट्स और शॉर्टकट्स बना के दिए हैं तो वो चार्ट शॉर्टकट देख लो, वही यूज कर लेते हैं। हमको मेहनत करने की जरूरत नहीं है, हम दूसरी चीज में मेहनत करेंगे ना। अरे यस नो। अब सुनो मैं क्या बोल रहा हूं। हमने देखा कि 200 करोड़ की रिस्क है, हमने मैनेजमेंट को बुलाया, इधर आ बेटा, नहीं तो इधर देख ले सिर्फ, आ मत। तो बोले 200 करोड़ की रिस्क है तो इधर आ बैठो, डेटर में पैसे नहीं डूबने चाहिए, इसके लिए तुम्हारा क्या सिस्टम है बता मेरे को। तो बोले बता दो ना सिस्टम क्या है। अरे गहरे नत्थु गहरे को माल नहीं बेचते बोले हम लोग। बोले फिर कैसा? कोई भी नया अगर कस्टमर मेरे पास में आता है तो पहले मैं 10 पेज का फॉर्म भरवाता हूं उससे, उसकी हिस्ट्री, ज्योग्राफी, फाइनेंशियल, फाइनेंशियल सब लेता हूं। अच्छा, स्टेप नंबर 1 तो उसकी पूरी इंफॉर्मेशन लेता है। फिर क्रेडिट रेटिंग एजेंसी को भेजता हूं कि ये पूरी इंफॉर्मेशन स्टडी कर और मेरे को बता इसकी, इसकी फाइनेंशियल हेल्थ बराबर है कि नहीं है, बता इसकी रेटिंग कितनी है। बहुत बढ़िया। और पूरी इंफॉर्मेशन और रेटिंग के साथ में सीएफओ को मेल जाता है, सीएफओ स्टडी करता है और मेल आता है अकाउंट्स डिपार्टमेंट को, इसकी क्रेडिट लिमिट 10 लाख है, 20 लाख है, 30 लाख है, 40 लाख है कि 50 लाख है। फिर जैसे ही मेल आता है, अकाउंट हेड सॉफ्टवेयर के अंदर लिमिट को चेंज करता है, 10 लाख, 20 लाख, 30 लाख, 50 लाख, as the case may be. अब ये डेटर का बैलेंस इस लिमिट के ऊपर नहीं जा सकता। अगर सपोज इसकी उधारी 10 लाख तक पहुंच गई है, सिस्टम एक्सेप्ट ही नहीं करता क्रेडिट सेल अबव 10 लैक्स। अरे समझ रहे क्या बोल रहा हूं? अरे यस नो। स्टेप नंबर 1 क्या लेते उससे? इंफॉर्मेशन। स्टेप नंबर 2 क्या करवाते? क्रेडिट रेटिंग। क्रेडिट रेटिंग करवाई। स्टेप नंबर 3 इंफॉर्मेशन किसको गई? सीएफओ। सीएफओ ने क्या भेजा हमको? क्रेडिट लिमिट एनालिसिस करके। क्रेडिट लिमिट कहां फीड की? सॉफ्टवेयर में। अभी बैलेंस कभी 10 लाख के ऊपर नहीं जा सकता, रिजेक्ट हो जाएगा। क्या सिस्टम है तेरा? फिर और बत, मतलब इतना सोच समझ के सेल करते तुम लोग यार। फिर और बोले जैसे ही उसको सेल होता है उसको ईमेल, एसएमएस, व्हाट्सएप सब जाता है कि तेरी ये पेमेंट की डेट है, तेरी ये पेमेंट की डेट है। पेमेंट के डेट के एक हफ्ते पहले उसको रिमाइंडर जाता है, एक हफ्ते पहले उसको रिमाइंडर जाता है। बहुत बढ़िया। ड्यू डेट पे उसको रिमाइंडर आता है कि आज तेरे को पे करना है। इतने रिमाइंडर भेजते हैं कि उसकी पेमेंट करने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। अगर ड्यू डेट पे पेमेंट नहीं हुआ तो अगले दिन इमीडिएटली हमारी टीम उस पर कॉल पे आती, मीटिंग करना है साहब, पैसा नहीं भेजा तुमने।
उससे मीटिंग करते हो, समझते कि भैया क्या सिचुएशन है। पैसा निकालने के लिए बोले टीम के पास ऑफर है, तभी के तभी दस परसेंट डिस्काउंट देते, तू पैसा दे अभी। क्या टीम है बोले, क्या रिस्पॉन्स है तुम्हारा। इमीडिएट हरकत में आते। अगर उसने दस दिन में पैसे नहीं दिए, उससे सारे ट्रांजैक्शन खत्म, उसको सेल करना खत्म, उसके ऊपर लीगल केस शुरू। क्या स्टेप्स है तुम्हारे कंपनी में डेटर को मैनेज करने के लिए? इसी को बोलते इंटरनल कंट्रोल सिस्टम। अरे इसी को क्या बोलते हैं? Internal control system. क्या इंटरनल कंट्रोल सिस्टम है तुम्हारे कंपनी में डेटर्स के लिए? यार दिल खुश कर दिया तूने। मैं तेरा ये सिस्टम चेक करना चाहता हूं, तूने मुझे भी ओरली बोला, मैं चेक करना चाहता हूं। बता मुझे कितने नए कस्टमर्स आए, मैं उनका फॉर्म देखना चाहता हूं, उनकी क्रेडिट रेटिंग देखना चाहता हूं, सीएफओ का मेल देखना चाहता हूं, सॉफ्टवेयर में लिमिट देखना चाहता हूं, मैं खुद एंट्री पास करके देखना चाहता हूं कि दस लाख क्रॉस होता कि नहीं होता। सॉफ्टवेयर ने एरर देना चाहिए। मैं तेरे रिमाइंडर्स देखना चाहता हूं, तुम्हारी मीटिंग्स देखना चाहता हूं, तुम्हारे लिटिगेशंस देखना चाहता हूं। भाई तू जो बोल रहा है ना सब सही बोल रहा है, तेरे यहां तो सब कुछ ऐसा चलता है, तेरा internal control system well designed है, you have a fantastic internal control system, it is operating effectively, परिंदा भी पर नहीं मार सकता। मेरे को विश्वास हो गया कि तुम्हारे डेटर डूबने के चांसेस बहुत कम है। मैं देखना चाहता हूं कि तू क्या करता है। इसी को बोलते हैं टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स। क्या बोलते हैं उसको? Test of controls. जब इंटरनल कंट्रोल सिस्टम को चेक किया जाता है कि बराबर बना है क्या, बराबर ऑपरेट हो रहा है क्या, उसको बोलते हैं टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स। अरे बड़ी प्यारी चीज है, बड़ी ही प्यारी चीज है। आपको पता है स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग क्यों बने हैं? To make auditor efficient and effective. To make auditor efficient and effective. कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा गलतियां पकड़ कर लाओ। कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा गलतियां पकड़ कर लाओ। ध्यान से सुनो, अपने को चार एरिया में रिस्क मिली थी। सपोज एग्जाम्पल ऐसे ही, सपोज चार एरिया में रिस्क मिली थी, तीन एरिया में कंट्रोल सुपर स्ट्रांग है। भाई क्या कंट्रोल्स है तुम्हारे, एक नंबर जोरदार कंट्रोल्स है, दिल खुश हो गया। मुझे बताओ उस एरिया में आगे जाकर चेकिंग कम करेंगे कि ज्यादा करेंगे? कम करेंगे। और जहां पे कंट्रोल्स बहुत वाहियात निकले वहां पे चेकिंग ज्यादा करेंगे।
Guys, further audit procedures में सबसे पहले हम लोग परफॉर्म करते हैं टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स।
Yes.
अरे क्या परफॉर्म करते हैं? Test of controls. जहां जहां रिस्क मिलेगी वहां वहां पे तेरा इंटरनल कंट्रोल सिस्टम देखना चाहता हूं कि अच्छे है कि नहीं है। टेस्ट ऑफ कंट्रोल करना चाहता हूं। It is a intermediary step, it is a intermediary step. Controls अगर अच्छे होंगे तो आगे चेकिंग कम करूंगा, कंट्रोल्स बेकार होंगे तो आगे चेकिंग ज्यादा करूंगा। भाई साहब हमको इतना एफिशिएंट बनाता है ये सिस्टम। पहले तो सोचो, financial item, suppose financial statement के अंदर 400 आइटम होंगे, कितने? 400। हमको रिस्क मिली सिर्फ 50 में। कितने में? 50 में। हमने हमारी पूरी एनर्जी टाइम डाइवर्ट किया किसके ऊपर? 50। 50 में से भी 40 जगह कंट्रोल्स बहुत अच्छे मिले। अरे 40 जगह कंट्रोल्स बहुत अच्छे मिले, तो हमको हमारी पूरी एनर्जी लगानी पड़ेगी किस पे? सिर्फ 10 पे। और वहां पे गलती मिलने के चांसेस सबसे ज्यादा है। It is a master stroke. जैसे पुलिस वाले, सीआईडी वाले शुरू करते 50 सस्पेक्ट से और धीरे-धीरे सस्पेक्ट्स को हटाते आते, एलिमिनेट करते, फिर आखिरी में बच जाते 3-4, और उसी के ऊपर वो लोग ध्यान ज्यादा देते, इसलिए वो लोग कम समय में क्रिमिनल को पकड़ पाते। अरे कम समय में क्रिमिनल को पकड़ पाते। Standards on auditing is making us efficient and effective. इसलिए पहले हमने क्या परफॉर्म किया? Risk assessment procedure. फिर फर्दर audit प्रोसीजर में सबसे पहले क्या परफॉर्म कर रहे हैं? Test of controls. देखो टेक्निकल लैंग्वेज बाजू में रखो, सिस्टम को जाके चेक करना बराबर बना है कि नहीं, चल रहा है कि नहीं, वो क्या हो गया? Test of controls. अब मुझे आप बताइए, क्या हमारा ultimate objective is to give opinion on internal control system? We are studying external audit, we are studying external audit. Standards on auditing हमको बताते हैं how to do financial audit, how to do financial audit, how to do external audit. मुझे बताओ, क्या हमारा ultimate objective is to give opinion? अरे it is to give opinion on internal control system. अरे यस नो, ये हमारा क्या है? Intermediary step. इसीलिए अगला स्टेप होता है कंफर्म करना चीजों को। पहले हम परफॉर्म करते टेस्ट ऑफ कंट्रोल। क्या परफॉर्म करते हैं? Test of control. अगला स्टेप होता है सब्सटैंटिव प्रोसीजर। क्या होता है? Substantive procedure. सब्सटैंटिव मतलब सब्सटैंशिएट। सब्सटैंशिएट वर्ड से सब्सटैंशिएट करना मतलब कंफर्म करना। टू सब्सटैंशिएट समथिंग मतलब टू कंफर्म समथिंग। कंफर्म करना बराबर है कि नहीं है। ध्यान दीजिए, टेस्ट ऑफ कंट्रोल के बाद हम क्या परफॉर्म करते हैं? Substantive procedure. सर इसका मतलब क्या होता है? सब्सटैंटिव प्रोसीजर मतलब to go and check actual income और एक्सपेंस और एसेट और लायबिलिटी। निकाल तेरे 500 करोड़ के डेटर, निकाल उसकी लिस्ट कितनी है। अगर डेटर सही है तो लेजर से मैच होना चाहिए। अरे अगर डेटर सही है तो लेजर से मैच होना चाहिए। अगर तेरा डेटर सही है तो उन्होंने एक्सटर्नल कंफर्मेशन में बोलना। अरे अगर डेटर सही है तो उन्होंने एक्सटर्नल कंफर्म में बोलना चाहिए। अरे सबको पता है ना बैलेंस शीट में जो डेटर आता है कहां से आता है अल्टीमेटली? लेजर। अरे यस नो। अगर तेरा डेटर सही है तो किससे मैच होना चाहिए? लेजर से। सुनो, आपके दिमाग में सारे पॉइंट्स आएंगे एक एक बार आप ज्यादा सुनोगे तो। अगर डेटर सही है तो कस्टमर ने एक्सटर्नल कंफर्मेशन देना चाहिए। अगर डेटर सही है, सुनो मैं क्या बोल रहा हूं अभी, अगर तेरा डेटर सही है, मुझे बताओ audit मार्च का 31 मार्च को खत्म हो जाता क्या? मार्च के बाद अप्रैल, मई, जून, जुलाई, साल खत्म होने तीन चार महीने बाद, तीन चार महीने audit चलता रहता है। सपोज अपना audit चल रहा है अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अपनी रिपोर्ट फाइनल हो रही 10 अगस्त को। कब हो रही? 10 अगस्त को। अगर तेरा डेटर सही है तो 4 महीने में कितनी रिकवरी हुई साल खत्म होने के बाद? 31 मार्च के डेटर थे 500 करोड़। अरे कितने थे? 500 करोड़। बता 4 महीने में कितनी वसूली हो गई? वो बोले 4 महीने में, आ, 500 करोड़ में से 490 करोड़ मिल चुके हैं। वी आर वेरी हैप्पी। आपको पैसे मिलते हुए दिख रहे हैं, आपको पैसे मिलते हुए दिख रहे हैं। 500 में से 490 करोड़ मिल चुके, मतलब डेटर सही है, मतलब उसकी वैल्यू सही है, कोई गड़बड़ नहीं है। जब हम एक्चुअल फाइनेंशियल आइटम को चेक करते, जब हम एक्चुअल फाइनेंशियल आइटम को चेक करते, उसको बोलते हैं सब्सटैंटिव प्रोसीजर। क्या बोलते हैं उसको? Substantive procedure. जब इंटरनल कंट्रोल सिस्टम को चेक करते तो टेस्ट ऑफ कंट्रोल। जब एक्चुअल फाइनेंशियल आइटम को चेक करते उसको क्या बोलते हैं? Substantive procedure. अरे is everyone clear about this? Yes no? ध्यान दीजिए, लिखिए टेस्ट ऑफ कंट्रोल। हम लोग एग्जामिन करते इंटरनल कंट्रोल, कंपनी के अंदर जो चीजें चल रही है उसको मैनेज करने के लिए जो सिस्टम बना है इंटरनल कंट्रोल सिस्टम, जब उसको चेक करते that is test of control.
उसमें हम लोग चेक करते हैं कि कंट्रोल के स्टेप्स प्रॉपरली डिजाइन, डिजाइन मतलब सोच समझ के बनाए हैं क्या स्टेप्स, और क्या सही में प्रैक्टिकल लाइफ में उसको इंप्लीमेंट कर रहे हैं क्या, ऑपरेटिंग इफेक्टिवली, ऑपरेटिंग इफेक्टिवली, उसको हम बोलते हैं टेस्ट ऑफ कंट्रोल। क्या बोलते हैं उसको? Test of control. लेकिन ये हमारा अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव नहीं है, ये हमारा अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव नहीं है। हम लोग जब सब्सटैंशिएट करते, मतलब कंफर्म करते, जब हम लोग एग्जामिन करते फाइनेंशियल आइटम्स को, जब हम लोग एग्जामिन करते फाइनेंशियल आइटम्स को, मतलब एसेट्स, लाइबिलिटीज, इनकम्स, एक्सपेंसेस, और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज कौन बताएगा? नोट्स टू अकाउंट्स। आपके सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है, सबको समझता है कि नोट्स टू अकाउंट्स, जहां पे चीजों का ब्रेकअप देते, जहां पे चीजों का ब्रेकअप देते, एक्सप्लेनेशन देते, उसको क्या बोलते हैं? Notes to accounts. जब हम लोग इन चीजों को चेक करते, जब हम लोग इन चीजों को चेक करते, तो वो कौन सी प्रोसीजर है? Substantive procedure. Okay, now okay, चलिए यहां तक के रिवाइज करते, ब्रेक लेते। इसके बाद दो चीजें थोड़ी सी और है उसमें, लेकिन अभी आखिरी पांच मिनट में लूंगा, अच्छी बात नहीं है। फटाफट सब लोग ध्यान देंगे। किसी भी audit में आते सबसे पहले कौन सा प्रोसीजर होता है? Risk assessment procedure. अरे कौन सा प्रोसीजर? Risk assessment procedure. आसान शब्दों में collecting information, obtaining understanding is nothing but risk assessment procedure. बस जानकारी लेके सिंपल सा सोचना है कौन से आइटम में गलती हो सकती है, आपको रिस्क मिल जाएगी। जैसे ही आपको रिस्क मिलती है, रिस्क दो लेवल की होती है, कौन से?
फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल और असर्शन लेवल। कहीं पर भी गलती हो सकती है, वो क्या है? Financial statement level. और आपको पता है स्पेसिफिक पॉइंट में गलती हो, that is a assertion level. Financial statement में कहीं पर भी गलती हो सकती है, बहुत खतरनाक रिस्क है, टीम को स्ट्रांग बनाना पड़ेगा। अरे टीम को स्ट्रांग बनाना पड़ेगा, वही सिंपल सॉल्यूशन है। लेकिन अगर आपको पता है इस फाइनेंशियल आइटम में गलती हो सकती है, यहां पर गलती हो सकती है, आप आगे बढ़ो, परफॉर्म करो फर्दर audit प्रोसीजर। अरे क्या परफॉर्म करो? Further audit procedure. पहले कंपनी को पूछो कि गलती नहीं होनी चाहिए, इसलिए तूने क्या सिस्टम बनाई है, तू बता। That is internal control system. जाके वो चेक करते हैं, that is test of controls. लेकिन वो हमारा अल्टीमेट स्टेप नहीं है। वो कौन सा स्टेप है? Intermediary step. Ultimate financial items को चेक करना पड़ेगा। कौन सी प्रोसीजर? Substantive procedure. देखो ऑन लाइटर नोट, ये जनरली होता है और कभी ऑकवर्ड नहीं मानना। अब आगे जाके जाओगे तो लोग देखते हैं कि सामने वाले ने कौन से स्कूल से पढ़ाई की है, सामने वाले ने कौन से स्कूल से पढ़ाई की है, कौन सा कोर्स किया। यस नो, अरे yes no, that's very common thing. फिर ये भी देखते हैं अरे फैमिली वगैरह, उनका समाज में नाम वाम कैसा है, मार्केट में रेपुटेशन कैसा है। पता ये क्या है? Test of controls. अपब्रिंगिंग कैसी हुई है, that is test of controls. लेकिन आपने सिर्फ इतना देख लिया कि कोर्स अच्छा किया है, फैमिली का नाम अच्छा है, तो क्या शादी के लिए हाँ कर दोगे? बांध दो मेरे को खूंटे से। यस नो, आपको one two one,
बात करनी पड़ेगी।
one to one मिलना पड़ेगा मैडम, वन टू वन बात करनी पड़ेगी। Yes no, one to one मिलना पड़ेगा। एक्चुअल बंदे से आपको मिलना, बंदा या बंदी एज द केस में भी, उसमें भी जमाना बहुत बदल रहा है आजकल, ठीक है। तो आपको मिलना पड़ेगा, वन टू वन बात करनी पड़ेगी। जब आप वन टू वन बात करते हो, आप समझ रहे हो फाइनेंशियल आइटम को आप चेक कर रहे हो, तो वो कौन सा प्रोसीजर है? Substantive procedure. तो मैं बोलना ही चाहता हूँ, प्रैक्टिकल लाइफ में भी देखोगे तो आपको, आप देखोगे हर जगह टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स और सब्सटैंटिव प्रोसीजर। चलिए we go for a break. MM का मटेरियल मिसस्टेटमेंट,
सर कफ सिरप की वजह से नींद आ रहा है। कफ सिरप की वजह से।
क्या बोल रहे हैं?
कफ सिरप, कफ सिरप उस, उसकी वजह से।
हाँ, ओके ओके ओके, अब आवाज आ जाएगी, आ जाएगी, आ जाएगी, ऑनलाइन वालों आवाज आ जाएगी। Correct, yes yes yes, Anushka, Aryan, Atharv, Sanjay, Chetna, Nishant, yes yes yes, आवाज शुरू हो गई। ओके, तो वापस ऑनलाइन के लिए पहले कौन सा procedure? Risk assessment procedure. Risk मिलने के बाद में फर्दर audit प्रोसीजर्स, उसमें पहले हम लोग क्या परफॉर्म करते हैं? टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स। उससे समझ में आता मेहनत कहां पे ज्यादा करनी पड़ेगी, कहां पे कम करनी पड़ेगी। अल्टीमेटली जब हम फाइनेंशियल आइटम को चेक करते हैं, जब हम फाइनेंशियल आइटम को चेक करते हैं, उसको क्या बोलते हैं? सब्सटैंशिएट करना। क्या करना? सब्सटैंशिएट करना, and that is called substantive procedure. अब ध्यान दीजिए, देखिए, हर सब्जेक्ट का ना एक गोल होता है। इनकम टैक्स का गोल है कि गवर्नमेंट को ज्यादा से ज्यादा पैसा चाहिए, टैक्स चाहिए। इसलिए हर चीज जो डिजाइन की इनकम टैक्स में, वो इस तरीके से डिजाइन की कि ज्यादा से ज्यादा टैक्स मिले। जीएसटी में भी गवर्नमेंट को ज्यादा से ज्यादा टैक्स मिले, और जिनको वो बूस्ट करना चाहते हैं, जिस धंधे को, जिस एरिया को, वहां पे टैक्स कम लगे, एंड सो ऑन। आपके स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग का एक ही गोल है कि कैसे हम लोग पूरे प्रोसेस को क्या बनाएं, एफिशिएंट एंड इफेक्टिव। कम से कम समय में, कम से कम समय में हम कैसे ज्यादा से ज्यादा चेकिंग करें, ज्यादा से ज्यादा गलतियों को पकड़ पाए। पूरी प्लानिंग वैसी है। इनफैक्ट अगर आप audit के जो फंडे है, कॉन्सेप्ट है, आपके पढ़ाई में लगाओ तो आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा पढ़ सकते हो। और मैं आपको बता रहा हूं बच्चों, जितना आप समय आप पढ़ाई पे देते हो समय, that's very good, but become more and more smart in your studies. जितना आप ज्यादा स्मार्टनेस से पढ़ाई करोगे, आप कम समय में ज्यादा अचीव कर पाओगे। अभी स्टूडेंट आके मिला था कि सर लॉ के मैंने ऑडियो शुरू कर दिए अभी, मैंने ऑडियो सुनते, जब भी मेरे को थोड़ा टाइम मिलता है, आधा घंटा ऑडियो शुरू करता हूँ, और ऑडियो देखने के बाद अब मुझे फ्रेश हो गया दिमाग में। तो ये इसको मैं स्मार्ट स्टडीज बोलूंगा। अपने भी ऑडियो अभी जमा हो रहा है और मुझे रिक्वेस्ट आई है कि सर प्लीज ड्राइव पे डाल दो उसको, ड्राइव पे डाल दो। आप ड्राइव पे डाल दोगे तो उसको मैनेज करना, मेंटेन करना, वो भी डाल देंगे। अब रिकॉर्ड तो हो ही रहा है, ड्राइव पे डालना बहुत आसान है, ठीक है। मेरे को ये भी सजेशन था स्पॉटिफाई पे डाल दो, तो वो भी डाल देंगे, उसकी लिंक बन जाती है। फिर स्पॉटिफाई में फायदा ये है कि ऑन द, वैसे ड्राइव में भी वो फायदा है, ऑन द मूव कभी भी अगर आपको सुनना है तो आपको मिल जाता है, ठीक है। नाउ स्मार्टनेस के लिए बना हुआ है। अब यहां पे और एक स्मार्टनेस, आप किसी फाइनेंशियल आइटम को कैसे चेक कर सकते हो? किसी फाइनेंशियल आइटम को अगर आप चेक करना है, स्मार्टनेस, एयर कंडीशन चेंबर में बैठो, बहुत बढ़िया, बिना आप कंपनी के ऑफिस में गए, बिना उनके फैक्ट्री में गए, बिना चीजों को देखे, आप आपके ऑफिस में बैठकर, एयर कंडीशन चेंबर में बैठकर, लैपटॉप के ऊपर आप बहुत सारी चेकिंग कर सकते हैं। You can do lovely checking और आप पता लगा सकते हो कि चीजें सही है कि नहीं है। कैसे? बहुत ही सिंपल, सबसे बेस्ट तरीका, आप अमाउंट्स और रेशियोज को कंपेयर करिए। कंपनी के अमाउंट्स, कंपनी के अमाउंट्स और कंपनी के रेशियोज को क्या करिए, कंपेयर करिए पिछले सालों से, दूसरों से। पिछले सालों से कंपेयर करिए, दूसरों से कंपेयर करिए, आपको पता चल जाएगा कोई गड़बड़ तो नहीं है। एग्जाम्पल तो मैं आपको, सुनिए, डेटर्स, पिछले तीन साल के डेटर्स हम लोग देख रहे हैं ऑन एन एवरेज अस्सी लाख के आसपास। कितने? अस्सी लाख। इस साल डेटर पचास लाख हो गए। कितने से कम है? तीस लाख। तो हमने कंपेयर किया, यार तीस लाख से कम है। बुलाया मैनेजमेंट के बंदे को, अकाउंट्स में जो बंदा डेटर संभाल रहा उसको बुलाया, बेटा बैठ, डेटर कम हो गए और हमारे हिसाब से कम नहीं होने चाहिए। तुम्हारा क्रेडिट सेल कम हुआ है क्या? बोले नहीं, क्रेडिट, क्रेडिट सेल जितना पहले था उतना ही अभी भी हमारे गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट्स वाला काम है। अच्छा, क्रेडिट सेल उतना का उतना है। अच्छा, तेरा क्रेडिट पीरियड कम हो गया क्या? क्रेडिट पीरियड सबको समझता है ना? क्रेडिट पीरियड कम हो गया तो पैसे जल्दी मिलेंगे, जल्दी मिलेंगे तो डेटर कम हो जाएंगे। नहीं बोले क्रेडिट पीरियड भी उतना ही है, तेरा क्रेडिट सेल उतना ही है लेकिन डेटर तो कम हो गया। तेरा क्रेडिट पीरियड भी उतना ही है लेकिन डेटर तो कम हो गए। ऐसे कैसे बोले? तुमने कोई नई डिस्काउंट स्कीम लाई क्या कि जल्दी पैसा दो, जल्दी पैसा दोगे तो हम तुमको डिस्काउंट देंगे? नहीं बोले ऐसी कोई स्कीम भी नहीं है। अरे भाई तो फिर अस्सी लाख से पचास लाख कैसे हुए, तीस लाख कैसे कम हो गए? तो बोले वो तो पता नहीं। अरे तेरी कंपनी, तूने अकाउंटिंग की और तेरे को पता नहीं है। वो गया अपने अपने कैबिन में बैठे थे, उसको बुलाया, वो समझा नहीं पा रहा है, तू जा भाई बाद में बात करते तेरे से, अरे बैल आदमी है, समझा नहीं पा रहा है। फिर अपना एक कलीग आया, बोले कुछ समझ में नहीं आ रहा, तेरे, तेरे क्या प्रॉब्लम हो गया? बोले मैं लाइबिलिटीज चेक कर रहा था। अच्छा, पिछले साल तक एक लाइन आइटम हुआ करता था, बैलेंस शीट के अंदर एक लाइन आइटम था, advance received from customers, advance received from customers. क्या एंट्री पास होती जब कस्टमर से एडवांस मिलता तो पैसा आ रहा है, cash bank account debit to advance from customer account credit, जिसने पैसा दिया उसके नाम से क्रेडिट। हमारा ऑब्लिगेशन है, इसको माल देना है हमको, तो it's a liability for us, it's a liability for us. पिछले साल तक बोले इनके बैलेंस शीट में एडवांस फ्रॉम कस्टमर दिखता था, इस बार दिख ही नहीं रहा। अच्छा, मैं एसेट चेक कर रहा था, एसेट के कंपैरिजन में एकदम डेटर कम होते हुए दिखे, मैंने उस पर पूछताछ की, समझ भी नहीं आ रहा। मेरा कलीग लाइबिलिटी कंपेयर कर रहा था, लाइबिलिटी कंपेयर करने में दिखा एक लाइन आइटम गायब है, मिसिंग एक लाइन आइटम, इट इज मिसिंग, वो भी परेशान है। बताओ, ये मैंने आपको अभी बताया, गलती क्या हुई है, कौन बता सकता है? नहीं, नहीं, रुक जाओ, और थोड़ा और सोचो, क्या गलती हुई है, कौन समझा सकता है मुझे? व्हाट हैज हैपेंड? चलो ऑनलाइन वाले बताओ। अभी, प्रीति, हेमंग, भावेश, सौम्य, नवीन, ऑनलाइन वाले बताएं, कौन मुझे बताएगा कि क्या गलती हुई है यहां पे?
सर एक बार और
मैं आपको फिर बता दूं सिचुएशन क्या है। एसेट साइड में दिख रहा है डेटर 80 लाख के 50 लाख हो गए, डेटर कम हुए कितने लाख से? 30 लाख से। और लाइबिलिटी साइड में दिख रहा है कि एडवांस फ्रॉम कस्टमर अकाउंट गायब हो गया, मतलब ऐसा दिख रहा है एसेट भी थोड़ा कम हुआ है और लाइबिलिटी भी कम हुआ है। मुझे बता, कौन बताएगा कि कंपनी के हाथ से क्या गलती हुई है? थोड़ा सा सोचो आप, कौन है वो होनहार, बुद्धिमान, शक्तिमान, कौन है वो जो ऑडिटर बन सकता है, जो समझ रहा है कि भाई क्या गलती हुई है कि इनका डेटर कम हुआ है 30 लाख से और उनकी लाइबिलिटी भी कम हुई है।
सर जो एडवांस कलेक्शन हुआ है उन्होंने उसको डेटर का कलेक्शन मान लिया।
जो एडवांस का कलेक्शन हुआ है उन्होंने उसको डेटर कलेक्शन मान लिया। ठीक है, you are close but not bang on target. प्रथम ने जवाब दिया है, शुभम ने जवाब दिया है, निशांत ने जवाब दिया है, सब स-, और स-, ऑनलाइन वाले सारे के सारे जवाब दे रहे एक साथ और सब सही दे रहे।
सर सर सेल इसलिए मेंटेन है क्योंकि एडवांस के अगेंस्ट उन्होंने सेल किया, उसको इस साल रिकॉर्ड करेंगे तब तो वो लायबिलिटी थी, तो इस साल उसको रिकॉर्ड कर देंगे।
हाँ,
और डेटर्स इसलिए कम हुए क्योंकि एडवांस मिला ही था हमको, और इस साल शायद एडवांस ना मिला हो।
बाप रे, समझ में ही नहीं आया क्या हुआ।
सर
मैं आपको एक बात बता दूं, सीए में हमेशा याद रखना, हमेशा कभी भी तुमको ऐसा लगे कि तुम बहुत ही कुछ कॉम्प्लिकेटेड सोच रहे हो तो सोचना कि तुम सही नहीं सोच रहे हो। इट इज इजी। कभी भी अगर एग्जाम में बोल रहा हूं मैं, मैं बहुत बड़ी कॉस्टिंग में गलती कर चुका हूं, ठीक है। कॉस्टिंग का पेपर देकर बाहर आया, मैं बोला यार वो नंबर ऑफ लेबर्स तो दिए ही नहीं थे, मैंने बाकी पूरी इंफॉर्मेशन से नंबर ऑफ लेबर निकाले, फिर मैंने प्रॉब्लम सॉल्व किया। कितना डिफिकल्ट प्रॉब्लम था, मैं इतना खुश था, मैं ही सॉल्व करके आया। फिर वो मेरा था तो सही सेकंड लास्ट लाइन में कितना 48, अच्छा मेरा भी 48 ही आया था। जो इंफॉर्मेशन दी थी <laughs> उसको मैंने पहले निकाला, ठीक है। तो फिर मेरे को समझ में आया कि मैं ज्यादा अगर कभी कभी कॉम्प्लिकेट सोचो तो लोड नहीं लेने का। हाँ, एनीवेज, हाँ
सर उन्होंने एडवांस फ्रॉम उन्होंने डेबिट टू डेटर करके सेट ऑफ कर दिया होगा
ओके, ध्यान दीजिए, बिल्कुल सही, क्लोज। क्या गलती है सुनिए, ध्यान दीजिए। डेटर भी कस्टमर्स होते हैं और एडवांस देने वाले भी कस्टमर्स। कस्टमर्स का जब डेबिट बैलेंस चलता है, जितने भी कस्टमर्स है उनका एक लेजर होता है, customer ledger, customer ledger. All customers which are having debit balance they are called debtors, and all the customers which are having credit balance, अगर कस्टमर्स क्या चल रहा है क्रेडिट बैलेंस, मतलब वो आपको एडवांस पे करके बैठे, they are advance from customers. गलती ये हुई इस बार कंपनी से, उनको कस्टमर्स का लेजर लेना था, कस्टमर्स हैविंग डेबिट बैलेंस को अलग से दिखाना था डेटर्स, और कस्टमर्स हैविंग क्रेडिट बैलेंस को अलग से दिखाना था advance from customer. Advance from customer balance sheet में दिख नहीं रहा, मतलब उन्होंने दोनों को नेट करके बताया। कुछ लोगों को नहीं समझा होगा, इट्स ओके, कुछ दिख रहे मैं फिर से समझा रहा हूं, ध्यान दो, वापस समझ लो, ध्यान दीजिए। अच्छा, सबको केस समझा क्या? डेटर्स को किससे कंपेयर किया? पिछले साल से। क्रेडिटर्स को, लायबिलिटी को किससे कंपेयर किया? पिछले साल से। दिख रहा है कि डेटर्स कम हो गए, कितने से? 30 लाख से। और दिख रहा है कि लायबिलिटी साइड में एक आइटम गायब हो गया, कौन सा? Advance from customers. हुआ यह है आपका कस्टमर का, लिसन, ये आपका एक कस्टमर का लेजर होता है, कस्टमर का लेजर, ठीक है, और इसके अंदर आपके बहुत सारे कस्टमर्स के अकाउंट होंगे, ए बी सी डी। अब सपोज ये दो कस्टमर का डेबिट बैलेंस चल रहा है, डेबिट बैलेंस चल रहा है, तो ये हमारे क्या हुए? डेटर्स। ये दो कस्टमर का क्रेडिट बैलेंस चल रहा है, मतलब ये एडवांस देकर बैठे, हमको इनको गुड सप्लाई करना है, ये हमारा क्या हुआ? एडवांस फ्रॉम कस्टमर। इन दोनों को नेट ऑफ करना नहीं चाहिए, अरे इन दोनों को नेट ऑफ करना नहीं चाहिए। इसका बैलेंस, इसका मतलब यहां पे सपोजिटली इसका बैलेंस था 80 लैक्स और एडवांस फ्रॉम कस्टमर का बैलेंस था कितना? 30 लैक्स।
इसको अलग से दिखाना चाहिए था डेटर, इसको अलग से दिखाना चाहिए था एडवांस फ्रॉम कस्टमर। एक जाएगा एसेट साइड में, अरे एक जाएगा एसेट साइड में और एक जाएगा लायबिलिटी साइड में। इन लोगों ने कस्टमर तो कस्टमर होता है, क्या भेदभाव करना, दोनों का क्या कर दिया नेट। इन्होंने बैलेंस शीट में, ठीक है, बैलेंस शीट में इन्होंने सीधा दिखा दिया डेटर 80 माइनस 30 कितना दिखा दिया, 50 लाख। ठीक है, ये इनका प्रेजेंटेशन गलत हो गया और हमने इसको पकड़ा कंपैरिजन से। अरे हमने इसको कैसे पकड़ा? कंपैरिजन से। पिछले साल से कंपैरिजन में ये बात हमको समझ में आई कि देखो कैसे डेटर कम हो रहा है, लायबिलिटी गायब हो रही है। फिर हमने उसमें छानबीन की, जांच पड़ताल की, तो ये गलती समझ में आई। तो चेक करने का बहुत प्यारा, बहुत ही इंटेलिजेंट तरीका है कि आप अमाउंट्स और रेशियोज को किससे कंपेयर करो, पिछले सालों से, और किससे कंपेयर करो, दूसरों से। ये कंपैरिजन करके आपको समझ में आएगा कहां पे चीजें गलत है और कहां पे आप चीजों को इंप्रूव कर सकते हो। And it's very good thing. Are you getting this point? अरे यस नो, ओके। तो जब हम लोग ये कंपैरिजन करते हैं, जब हम लोग ये कंपैरिजन करते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं सब सब्सटैंटिव एनालिटिकल प्रोसीजर। इसको मोटा मोटी मैं बोल रहा हूं कंपैरिजन। अभी हम सुनो, मेरा टेक्निकल लैंग्वेज पे अभी कोई ध्यान नहीं है, मैं देना भी नहीं चाहता अभी। मेरे को प्योर अंडरस्टैंडिंग चाहिए अभी, एकदम सिंपल भाषा में, सिंपल लैंग्वेज में audit कैसे होता है, हम कैसे प्रोसेस करते हैं, कैसे आगे बढ़ते हैं, हमको हमारा बेस बनाना है, उसके बाद लैंग्वेज बनेगी। जब हम लोग कंपैरिजन करते हैं, ठीक है, when we do comparison with last year and others, उसको बोलते हैं एनालाइज करना। क्या करना? एनालाइज करना। और क्योंकि ये एनालिसिस हम सब्सटैंशिएट करने के लिए कर रहे हैं, क्योंकि ये एनालिसिस हम सब्सटैंशिएट करने के लिए कर रहे हैं, फाइनेंशियल आइटम को चेक करने के लिए कर रहे हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Substantive analytical procedures. Is this point clear? Online वाले एकदम सबने शुरुआत से पहले से एकदम सही जवाब दिया, बराबर? तो एकदम मैंने, या फिर हो सकता है एक का आंसर देख के सबने सही जवाब दिया। सर ऐसा मत बोल हमारे बारे में, नहीं नहीं, एकदम एकदम सही जवाब दिया आप लोगों ने। निहाल, उदित, प्रीति, सिन्हा साहब, थरवानी साहब, सोनी साहब, सबने सही जवाब दिया एकदम। इन्होंने सेट ऑफ कर दिया। तो जब एयर कंडीशन चेंबर में बैठ के डेटा डेटा खेलते हैं, कंपैरिजन कंपैरिजन खेलते हैं, उसको क्या बोलते हैं? सब्सटैंटिव एनालिटिकल प्रोसीजर्स। अरे क्या बोलते हैं? सब्सटैंटिव एनालिटिकल प्रोसीजर। लेकिन हम बोलते हैं मैदान में उतर, जाके देख फैक्ट्री है कि नहीं है, लैंड एंड बिल्डिंग है कि नहीं है, लेजर में बैलेंस कितना है जाकर देख, क्वेश्चन कर, क्रॉस क्वेश्चन कर, उसको बोलते हैं टेस्ट ऑफ डिटेल्स। जब हम प्रैक्टिकल लाइफ में उतरते हैं, फैक्ट्री विजिट्स करते हैं, when we go for factory visit, when we go and see records, when we talk to people, that is called as test of details. Quickly substantiate करने के दो तरीके हैं। एयर कंडीशन चेंबर बैठ के क्या करो? सब्सटैंटिव एनालिटिकल प्रोसीजर्स। मैदान में उतर के क्या करो? Test of details. Let's freeze guys. देखो बस इतना सा ये पोर्शन था, लेकिन ये बहुत बड़ा बेस है। audit में जाते सबसे पहले क्या परफॉर्म करते हैं? रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर्स। क्या परफॉर्म करते हैं? Risk assessment procedures. रिस्क मिलने के बाद में क्या परफॉर्म करते हैं? फर्दर audit प्रोसीजर्स। उसमें सबसे आराम से क्या कर सकते हैं? Comparison, that is substantive analytical. अच्छा, उसमें सबसे पहले हम कंपनी के सिस्टम दे, that is test of controls. फिर एक्चुअल फाइनेंशियल आइटम्स को चेक कर, that is called substantive procedure. उसमें भी आराम से बैठ के करो एयर कंडीशन चेंबर में, that is substantive analytical procedure. मैदान में उतरो, test of details. Is everyone clear about this? Okay. आप में से काफी लोगों ने आंसर्स मुझे बताए भी, मैं स्टैंडर्ड आंसर भी डालूँगा Telegram पे, और आपके पेपर्स भी आपको चेक करके मिलेंगे, ठीक है। सिर्फ उसमें थोड़ा सा इनिशियल पहले पेपर में समय लग सकता है, फिर अपन कोशिश करेंगे कि दो तीन दिन, दो तीन दिन के अंदर आपको रोज का चेक करके मिल जाए। लेकिन आपने ये फैसिलिटी का पूरा यूज़ करना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि बहुत सारे ड्रा-, लोगों की ड्राफ्टिंग जो है वो बहुत अच्छी हो सकती है। मैंने एक आध दो पेपर खोल के देखे, किसी ने, अ, अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स और अदर रिकॉर्ड्स की जगह audit report and other report ये लिखा हुआ है। मतलब हम रिकॉर्ड्स की बात कर रहे हैं और बच्चा लिख क्या रहा है? रिपोर्ट। मतलब मुझे ये भी समझ में आता है कि उसके कॉन्सेप्ट क्लियर है, लेकिन वो जल्दबाजी में लिख रहा है और सिली मिस्टेक लिख रहा है। वो रिकॉर्ड्स को क्या लिख रहा है? रिपोर्ट्स लिख रहा है, ठीक है। तो लेकिन उसका पूरा यूज करें, उस पर डिस्कस करेंगे आज जब मैं उसका एक पूरा डिटेल आंसर आपको दे दूँ। चलिए, now next is methods of collecting audit evidence. क्या बोला? Methods of collecting audit evidence.
भाई एक्चुअल जो audit एविडेंस, एक्चुअल जो मुझे सबूत इकट्ठा करने, एविडेंस इकट्ठा करने, उसके मेथड्स क्या होते हैं? तो सात मेथड्स है। कितने मेथड्स है? सात मेथड। देखो एक फ्लो बनाया मैंने, कोई शॉर्टकट नहीं, कोई निमोनिक नहीं, एक फ्लो बनाया है। विद इन फ्यू मिनट्स पूरे सात अपने को याद हो जाएंगे। आपको इमेजिन करना है, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। लेट्स इमेजिन आप कंपनी का audit मिला, कंपनी के फैक्ट्री में गए, आप देख रहे हो कितनी बड़ी फैक्ट्री है, यू आर लुकिंग एट कितनी बड़ी फैक्ट्री है, यू आर लुकिंग एट कितनी मशीनें हैं, यू आर लुकिंग एट लोग कैसे काम कर रहे हैं। आपके मन में एक विश्वास पैदा हुआ, सही में इनके पास फिक्स एसेट है। आपके मन में विश्वास पैदा हुआ, सही में लोग प्रोडक्शन कर रहे हैं। आपके मन में विश्वास पैदा हुआ कि सही में इनके इतने लेबर है। ये विश्वास आपके मन में पैदा हुआ, आपको अश्योरेंस मिला। तो जब आप कहीं पर भी जाते हो और चीजों को देखते हो, you look at how things are done, उस मेथड को बोलते हैं ऑब्जर्वेशन। क्या बोलते हैं उसको? ऑब्जर्वेशन। तो फैक्ट्री में जाके सारी चीजों को देखा, क्या हो गया? ऑब्जर्वेशन। सबूत इकट्ठा करने का, जानकारी इकट्ठा करने का सबसे प्यारा, बहुत ही सिंपल तरीका है, जाकर चीजों को देखो, and that is called observation. अब इमेजिन करो आप फैक्ट्री में अंदर गए, आप सबको देख रहे हैं, एक बहुत बड़ा सा रैक है और उसमें बहुत सारी फाइल्स है। आपने एक फाइल निकाली, आपने एक फाइल निकाली, वो सेल्स फाइल थी। कौन सी फाइल है? Sales file. उस फाइल के अंदर हंड्रेड सेल्स इनवॉइसेस है। कितने इनवॉइस है? हंड्रेड सेल्स इनवॉइसेस। आपने वो फाइल ली, ओपन किया, आप इनवॉइसेस में, आप इनवॉइसेस देख रहे हो, अच्छा कंपनी का बराबर नाम है, जीएसटीएन नंबर है, एड्रेस है, प्रोडक्ट बराबर लिखा हुआ है, प्रोडक्ट के सामने क्वांटिटी है, रेट है, डिस्काउंट है, सब कुछ बराबर दिया हुआ है। आप किसी डॉक्यूमेंट को अच्छे से स्टडी कर रहे हो, किसी डॉक्यूमेंट को अच्छे से स्टडी कर रहे हो, अच्छे से एग्जामिन कर रहे हो, उसको बोलते हैं इंस्पेक्शन। जब भी आप किसी डॉक्यूमेंट को अच्छे से स्टडी करते हो, रीड करते हो, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? इंस्पेक्शन। रिकॉर्ड्स को देखना, रिकॉर्ड्स को देखना, इस एक्टिविटी को हम लोग क्या बोलते हैं? इंस्पेक्शन। ये बात समझी क्या आपको? यस नो। वैसे ही जब आप किसी मशीन को अच्छे से देख रहे हो कि मशीन का नाम क्या है, चेसिस नंबर क्या है, उसको अच्छे से देखते हो, उसको भी इंस्पेक्शन बोलते हैं। किसी रिकॉर्ड को अच्छे से एग्जामिन करना इज इंस्पेक्शन। किसी एसेट को अच्छे से देखना, दैट इज आल्सो इंस्पेक्शन। इसका चेसिस नंबर सबको समझता है, चेसिस नंबर होता है। जैसे आपकी जो कार्स होती है, हर इंजन का एक नंबर होता है, यूनिक नंबर, उसको क्या बोलते हैं? चेसिस नंबर। जैसे मारुति, बहुत सारे कंपनियों में जैसी मारुति के सिस्टम में आप चेसिस नंबर डालते हो, पूरी कुंडली गाड़ी की निकल जाती है।
इसकी कितनी बार ये कब खरीदी गई थी, कितनी बार इसकी सर्विसिंग हुई, इसमें क्या-क्या काम किए गए, इसका एक्सीडेंट हुआ कि नहीं हुआ, इसका रिपेंट हुआ कि नहीं हुआ, इसकी पूरी कुंडली मारुति के पास में होती है। किसी भी ऑथराइज सर्विस सेंटर पे गए तो वो लोग बराबर चेसिस नंबर डाल देते हैं। तो एनीवेज, आप किसी मशीन को अच्छे से एग्जामिन कर रहे हो तो वो क्या हो गया आपका इंस्पेक्शन। रिकॉर्ड को देखा तो इंस्पेक्शन, किसी एसेट को देखा तो इंस्पेक्शन। एनीवेज, अपने एग्जाम्पल को आगे ले आते। अपने को कुछ प्रोडक्ट ही समझ में नहीं आ रहे थे, बंदा खड़ा था, उसको बोला बेटा इधर आ, ये कौन सा प्रोडक्ट है? बोले सर ये हमने नया लॉन्च किया अभी, ये मेडिसिन हमने नई लॉन्च की, ये नई पैकिंग है, ये उसका नाम है। अच्छा अच्छा। जब भी कुछ समझ में नहीं आता तो हम पूछताछ करते हैं, एक्सप्लेनेशन मांगते हैं। ये इंफॉर्मेशन एविडेंस ऑब्टेन का और एक तरीका है, दैट इज इंक्वायरी। अरे दैट इज इंक्वायरी। क्विकली फैक्ट्री गए, ऑब्जर्वेशन, लोगों काम करते, दैट इज ऑब्जर्वेशन। सेल्स की फाइल निकाली, इनवॉइस देखना कि दैट इज इंस्पेक्शन। हमको कुछ बातें समझ में नहीं आ रही थी तो हम लोगों ने उससे पूछताछ की, वो क्या हो गया, inquiry. Put yourself into situation, imagine, imagine करिए उसको, बहुत प्यारा समझ में आएगा, बहुत आसानी से याद हो जाएगा। फिर हमने उसको बोला कैलकुलेटर ला, कैलकुलेटर ला, मैं डिस्काउंट खुद कंप्यूट करके देखना चाहता हूं, मैं जीएसटी को खुद कंप्यूट करके देखना चाहता हूं, मैं क्वांटिटी इंटू रेट को खुद करके देखना चाहता हूं। जो कैलकुलेशन कंपनी के लोग कर चुके हैं मैं खुद उसको करके देखना चाहता हूं, उसको बोलते हैं रिकम्प्यूटेशन। मैं बताऊं, बहुत सारी कंपनियां बेवकूफ बनाती है, फॉर्मूला सही लिखती है,
कैलकुलेटर
फॉर्मूला सही लिखते हैं, प्रेजेंटेशन सही होता है, लेकिन कैलकुलेशन गलत होता है। बहुत से लोग अज्यूम कर लेते हैं कि ये लिख-, सही होगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। मैं डिस्काउंट फिर से निकाल के देखूंगा, सब कुछ फिर से कैलकुलेट करूंगा, दैट इज रिकम्प्यूटेशन। अरे हवा लग रही है क्या? ये तरीके हैं एविडेंस को ऑब्टेन करने के, ये तरीके हैं एविडेंस को ऑब्टेन करने के। फिर उसके बाद बोले बहुत बढ़िया, एक, अ, मेरे को एक पीसी दे जहां से तेरे अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर एक्सेस होता है, मैं पीसी पे जाकर बैठना चाहता हूं, मैं कुछ काम करके देखना चाहता हूं, मैं सेल्स की रिपोर्ट जनरेट करना चाहता हूं, जो रिपोर्ट तू जनरेट करता है जनरली वो मैं खुद जनरेट करना चाहता हूं।
जो काम तू करता है जनरली वो काम मैं इंडिपेंडेंटली खुद सिस्टम के ऊपर बैठकर करना चाहता हूं, मैं खुद रिपोर्ट जनरेट करूंगा। ये क्या हो गया? रीपरफॉर्मेंस। आज ही पढ़ा था अपन ने, क्या हो गया? रीपरफॉर्मेंस। जो काम तू करता है वो मैं करके देखना चाहता हूं। वाउचर की एंट्री तू करता है, मैं करके देखना चाहता हूं। लेजर की पोस्टिंग तू करता है, मैं करके देखना चाहता हूं। वो क्या हुआ? रीपरफॉर्मेंस। ठीक है, अब मैं पीसी पे बैठा ही हूं ना, बारह महीने का सेल्स का ग्राफ बनाता हूं, बारह महीने का सेल्स का ग्राफ बनाता हूं और देखता हूं कि सेल्स कब कम है और कब ज्यादा है। दिवाली के सीजन में पीक दिखना चाहिए, दिवाली आसपास के सीजन में पीक दिखना चाहिए। अगर दिख रहा है मतलब सब सही चल रहा है। मैं मंथ ऑन मंथ सेल को कंपेयर करना चाहता हूं, मंथ ऑन मंथ सेल को कंपेयर करना चाहता हूं। इस साल के सेल को पिछले साल से कंपेयर करना चाहता हूं, इस साल के सेल को पिछले साल से कंपेयर करना चाहता हूं। ये क्या हो गया? एनालिटिकल प्रोसीजर। अरे ये क्या हो गया? एनालिटिकल प्रोसीजर। कंपैरिजन से भी समझ में आता है चीजें नॉर्मल चल रही है कि नहीं चल रही है। एंड लास्ट थिंग, सात मेथड्स थे। आखिरी चीज, मैं पीसी पे बैठा ही हूं, टॉप पचास कस्टमर की लिस्ट निकाल, सबको बोल हमको उनसे एक्सटर्नल कंफर्मेशन चाहिए। क्या चाहिए? एक्सटर्नल कंफर्मेशन। सारे के सारे लिख कर देंगे कि सेल कितना है, साल भर में उनको कितना सेल किया कंफर्म करो, अभी कितना बैलेंस आउटस्टैंडिंग है पे करना है कंफर्म करो, कंफर्म इट टू अस। बोले सबने लिखकर भेजा है। वो हो जाता है एक्सटर्नल कंफर्मेशन। अरे क्या हो जाता है? एक्सटर्नल कंफर्मेशन। देखो सात तरीके हो गए। क्विकली फैक्ट्री जाके देखी, इनवॉइस को देखा, पूछताछ की, कैलकुलेटर लिया, फिर जाके पीसी पे बैठे, जो काम वो करते वो काम खुद करके देखा, ग्राफ बनाकर कंपैरिजन किया, टॉप कस्टमर को बोला कंफर्म करो इतना balance, external confirmation. These are seven methods, these are seven methods of collecting audit evidence. और कितनी प्यारी चीज है, कल जाके आपको कोई भी छानबीन करनी है, कल जाके आपको कोई भी छानबीन करनी है किसी के भी बारे में, कोई भी चीज करनी है, आपने क्या करना चाहिए? Methods of collecting audit evidence. चलिए लिखेंगे। हम लोग स्क्रिबलिंग इसीलिए करते हैं ताकि हम एक्टिव रहे। आपको बस स्क्रिबल करते जाना है। ये जो आपके नोट्स है ये सब कुछ आपको छाप के दिया है, सब कुछ दिया हुआ है, लेकिन हम स्क्रिबलिंग करते रहते हैं।
Methods of collecting audit evidence. पहले चीजों को जाकर देखा, क्या हुआ? ऑब्जर्वेशन, लिखते जाइए। फिर हमने इनवॉइस फाइल उठाई, इनवॉइस को अच्छे से स्टडी किया, वो हो गया इंस्पेक्शन। फिर एम्प्लॉय से पूछताछ की, वो हो गया इंक्वायरी। फिर हमने उससे कैलकुलेटर मंगवाया, रिकम्प्यूटेशन। फिर हम लोग पीसी पर बैठे, जो काम जनरली वो करता है मैं करके देखना चाहता हूँ इंडिपेंडेंटली, बिना तेरे इन्वॉल्वमेंट के, रिपरफॉर्मेंस।
ग्राफ बनाना
अब पीसी पे बैठा ही हो तो मैं कंपैरिजन करना चाहता हूँ, मंथ ऑन मंथ कंपैरिजन करना चाहता हूँ।
एनालिटिकल प्रोसीजर।
टॉप 50 कस्टमर्स को बोलो लिख कर देंगे साल भर में इतना सेल हुआ था, इतना बैलेंस आउटस्टैंडिंग है। एक्सटर्नल कंफर्मेशन। अनूप बोलता है सॉफ्टवेयर में काड़ी करना, रीपरफॉर्मेंस मतलब। गाइज वापस audit जैसे सब्जेक्ट में आपको बता रहा हूं, अगर आपको कोई फ्लो मिल जाए, अभी तक मैं कोई निमोनिक पे नहीं आया, निमोनिक भी एक तरीका होता है याद रखने का, लेकिन मैं उसको बोलता हूँ लास्ट रिसोर्ट है। अगर आपको कोई फ्लो में ही समझ में आ जाए, प्रैक्टिकल फ्लो में आपको समझ में आए, जो वो याद रहेगा आपको, जितने लंबे समय तक याद रहेगा और आप उसको जितना अच्छे से एक्सप्लेन कर पाओगे, it will be much higher. यहाँ पे अगर हम लोग अभी निमोनिक बनाते, बन तो जाता, लेकिन शायद आप एक्सप्लेन करने में उतने कंफर्टेबल नहीं होते।
आइए अब सात मेथड्स है, उसमें से कुछ मेथड्स हम लोग बहुत डिटेल में यहाँ देखने वाले, कुछ अलग-अलग ऐसे में हम लोग देखने वाले हैं। There are seven methods. मुझे बताइए ऑब्जर्वेशन में when you look, when you look at people how they are working, कैसे काम कर रहे हैं, क्या काम कर रहे हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? ऑब्जर्वेशन। अरे क्या बोलते हैं? ऑब्जर्वेशन। कौन मुझे बता, ऑब्जर्वेशन में दो ड्रॉबैक है। Who will tell me? Observation सबसे प्यारी चीज है, विजुअल एविडेंस है। कौन सा एविडेंस है? Visual evidence. ऐसी पुरानी कहावत है, सौ सुनी एक देखी। बोले सौ, तुम सौ बातें सुन लो, उससे भी ज्यादा अच्छी चीज है एक बार देख लो। ठीक है,
दिखता है वो होता ही है। सर जिस दिन
हाँ, ऑब्जर्वेशन का ड्रॉबैक क्या बोल रहे हैं? क्या प्रूव कैसे करोगे आपने देखा? भाई आप खुद हो ना, आप लिखोगे कि मैं गया था वहां पर, मैं लोगों को काम करते देखा, लगभग इत-, ये डॉक्यूमेंट होता है। फोटो ले ले, फोटो ले सकते हैं, वीडियो भी ले सकते हैं, परमिशन लेना क्लाइंट से लेना।
सर जो हमने देखा हुआ अगर हमने गलत इंटरप्रेट करके उसको, अ, गलत रिकॉर्ड किया तो
ओहो हो, मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है। वो तो आँखों से कचरा निकाल रही थी, तुमको लग <laughs> वो बोल रहे कि हो सकता है मिस इंटरप्रिटेशन हो जाए। यस सर, एक बार। हाँ, time consuming, very thoughtful. Sir बोल रहे कि हर जगह पे इतनी बड़ी बड़ी कंपनी में विजिट करना, जाना, देखना is very time consuming. Okay,
जिस दिन आप ऑब्जर्व करने जा रहे हो शायद उसी दिन उन्होंने उतने सारे वर्कर रख दिए, बाकी दिन कम हो।
जिस दिन आप ऑब्जर्वेशन करने जा रहे हो उनको पता चल गया था सब नकली वर्कर्स वर्कर्स सजा धजा के रखा। कॉलेजेस में होता है ना, कॉले-, कॉलेजेस में कमिटी वाले लोग आते हैं, सबको मैं, सबको बोलते हैं आ जाओ, अटेंडेंस जरूरी नहीं तो तुमको फाइन लगाएँगे, ठीक है, और सब यूनिफॉर्म पहन के आना। जिंदगी में यूनिफॉर्म पहन के नहीं जाते, बोले यूनिफॉर्म पहन के आना। नैक कमिटी बोलती है, आते हैं। अच्छा, और कोई? अथर बोलता है ज्यादा कवरेज नहीं हो पाएगा, प्रैक्टिकल नहीं है। प्रथम बोलता है हो सकता है कि नकली चीजें हो, सिर्फ कुछ समय के लिए हो।
पूरे टाइम वहाँ पे रहने
हाँ,
पूरे टाइम वहाँ पे रहने
पूरे टाइम वहाँ पे रह नहीं सकते। ओके, दो ड्रॉबैक है जो स्टैंडर्ड में लिखे, मैं आपको बताऊँ। Number one, it gives you evidence for a particular moment of time.
आप जब गए तब वैसा था, लेकिन इसके पहले और इसके बाद वैसा था क्या, ये हम कुछ अश्योर नहीं कर सकते, ये हम बोल नहीं सकते। It gives you evidence only for a particular point of time. चीजें हो सकता है वैसे ना थी पहले और बाद में। आपने जाकर देखा सिस्टमैटिकली लोग काम कर रहे हैं, सिस्टम से काम कर रहे हैं, पूरा स्टेप बाय स्टेप काम कर रहे हैं, वन टू थ्री फोर पूरा काम कर रहे हैं, लेकिन वो उस मोमेंट ऑफ टाइम पे। हम जब गए थे तब जुलाई का महीना चल रहा था और जुलाई के महीने में सिस्टम बराबर काम कर रहे थे, लेकिन जरूरी नहीं है जून तक बराबर काम हो रहा था या जुलाई के बाद काम बराबर हो रहा था। It gives you evidence for particular point of time. इसलिए शायद आपको बार-बार विजिट करना पड़े, सरप्राइज विजिट करना पड़े। दूसरा, the fact that you are being observed changes behaviour of the people. जब लोगों को पता चलता है कि उनको ऑब्जर्व किया जा रहा है तो उनका बिहेवियर बदल जाता है। जब आपके रूम में आपके पेरेंट्स होते हैं तब आपका जो बिहेवियर होता है, करेक्ट, एकदम सीधे बैठे हुए हैं, टेबल पे बैठे हुए हैं, अचानक लिखना शुरू कर दिया है, हाइलाइटर भी आ गया है, मोबाइल ऐसे दस फीट दूर है, मोबाइल ऐसे उल्टा करके रखा हुआ है, साइलेंट पे है, और ऐसे फिर रिवाइज भी कर रहे हैं, हाँ ओके दिस दैट कैलकुलेशन। और जब दरवाजा बंद है तो ऐसे पैर ऊपर करके उल्टे होके बैठे हुए, बुक ऐसे देख रहे हैं, क्या है ये बुक, क्यों है ये बुक। अच्छा एक हाथ में बुक है, एक हाथ में मोबाइल फोन है, हम्म, दो रील देखी एक लाइन पढ़ूँगा, दो रील देखी एक लाइन पढ़ूँगा, तब आपका बिहेवियर अलग है। Point is everything can be fabricated for that moment. It is really very good evidence, but it is having two drawbacks. Observation के दो ड्रॉबैक है, ध्यान दीजिए। Observation consists of looking at process और प्रोसीजर। ऑब्जर्वेशन मतलब जब आप जाकर यू लुक एट प्रोसेस और प्रोसीजर, ये आपका ऑब्जर्वेशन हो गया, ये आपका ऑब्जर्वेशन हो गया। Being performed by others, for example the auditor's observation of inventory counting, entities personnel, personnel मतलब एम्प्लॉइज। तो इसका क्या मतलब बोल रहे हैं? फॉर एग्जाम्पल भाई कंपनी कौन चला रहा है? मैनेजमेंट। अकाउंटिंग कौन करने वाला है? मैनेजमेंट। क्लोजिंग स्टॉक की एंट्री लगती है? अरे यस नो, क्या एंट्री होती है?
Closing stock account debit to trading account credit. ये एंट्री पास कौन करेगा? मैनेजमेंट। उसके लिए जाके एक्चुअल इन्वेंट्री देखनी पड़ेगी, तो वो एक्चुअल इन्वेंट्री देखेगा कौन? मैनेजमेंट। कौन देखेगा? मैनेजमेंट। काउंटिंग भी कौन करेगा? Management. We have to go and observe them कि वो लोग बराबर काउंटिंग कर रहे कि नहीं कर रहे। वही लिखा है। For example, the auditor's observation of inventory counting by entities personnel और द परफॉर्मेंस ऑफ कंट्रोल एक्टिविटीज। वो बराबर कंट्रोल एक्टिविटीज जितने भी स्टेप्स प्रोसीजर्स बनाए हैं काम करने के लिए, उसी को टेक्निकली बोलते हैं कंट्रोल एक्टिविटीज। काम करने के स्टेप्स और प्रोसीजर्स बनाए हैं उसी को क्या बोलते हैं? Control activity. फॉर एग्जाम्पल, 10 लाख के ऊपर परचेज गया तो सीनियर मैनेजर का सिग्नेचर लगेगा और कंपनी का स्टैंप लगेगा। सीनियर मैनेजर का सिग्नेचर लेना, स्टैंप लेना, ये स्टेप है। ये क्या है? स्टेप है। It's a part of internal control system. It is a part of internal control system. उसी को हम क्या बोलते हैं? Control activity. अरे क्या बोलते हैं? Control activities. Control activities. Observation provide audit evidence. Observation provides audit evidence about the performance of process or procedure, but is limited to point in time at which observation take place. इसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, it gives evidence of particular point of time. एक पर्टिकुलर उस मोमेंट का एविडेंस मिलता है, उस घंटे का एविडेंस मिलता है, पहले के बाद का मिलता नहीं है। And by the fact that and by the fact that the act being observed may affect how the process or procedure is performed. The fact that the act being exactly रटने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे बच्चे audit में गलती करते, नहीं रट पाओगे, नहीं लिख पाओगे। आप सिंपल बोलो, because people know that they are observed, they may change their regular behavior. लोगों को पता होता है कि उनको ऑब्जर्व किया जा रहा है तो उनका बिहेवियर बदल जाता है। जैसे मैंने बीच में बताया था, हमारी एक लाइब्रेरी, ठीक है, चलती है, ऑनलाइन लाइब्रेरी। मैं जानता हूँ कि कुछ समय के लिए शायद एग्जाम के टाइम पे बहुत एक्टिव होती है, ठीक है। ऑनलाइन लाइब्रेरी है, उसमें आप जाओ जूम के ऊपर और आप कैमरा शुरू कर दो। जब आप कैमरे के सामने होते हो, आपको पता है कोई ना कोई शायद आपको देख रहा है, तो आपका बिहेवियर बदल जाता है। तो जब भी आपको ऐसा लगे आप घर पे हो और आपका पढ़ाई में थोड़ा मन कम लग रहा है, आपका डिसिप्लिन कम लग रहा है, put yourself on the, and it's a free of cost thing, free of charge, उसके कोई चार्ज ही नहीं है। मैं वो लिंक शेयर कर दूंगा। सिर्फ उसमें एक प्रॉब्लम होता है, अगर कोई भी बंदा उसमें नहीं रहा तो आधे घंटे में मीटिंग बंद हो जाती है, ठीक है। तो कोई वॉलंटियर करना चाहता है तो हम लोग यूजर नेम पासवर्ड भी देते हैं।
तो आप खुद को कैमरे के सामने डाल सकते हो, तो आपका ऑटोमेटिकली बिहेवियर थोड़ा सा बेहतर हो जाता है, because you know that you are being observed. चलो दो प्रॉब्लम है। पहला प्रॉब्लम क्या है? At particular point of time, और behaviour changes because of observation. आप सिंपल लैंग्वेज में अगर उसको लिखना चाहो तो वहाँ पे आप लिख सकते हो उसके प्रॉब्लम्स क्या है। उसके दो प्रॉब्लम्स है। एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम का एविडेंस मिलता है, पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम का एविडेंस आपको मिलता है, ठीक है। दूसरा प्रॉब्लम है observation changes original behaviour. Original behaviour change होता है, हो सकता है लोग फेक, गलत आपको इंप्रेशन दे रहे हो। ओके, ध्यान देंगे ना, लिसन। ऑब्जर्वेशन के दो प्रॉब्लम देख लिए हमने। ऑब्जर्वेशन के बाद में अगला क्या था? Inspection. Inspection, inspection involves examining of records और डॉक्यूमेंट्स। जब भी हम एग्जामिन करते रिकॉर्ड्स या डॉक्यूमेंट्स को, वेदर दे आर इंटरनल, हो सकता है कंपनी के अंदर बने हो या कंपनी के बाहर से आए हो, पेपर में हो सकते हैं, बहुत बढ़िया, इलेक्ट्रॉनिक ईमेल्स हो सकते हैं, फाइल हो सकती है, बहुत बढ़िया, और एनी अदर मीडिया हो सकता है, वो भी इलेक्ट्रॉनिक में आता है, बट देन कभी-कभी चीज़ें हो सकता है कि आपकी प्लास्टिक के ऊपर प्रिंटेड हो, कोई मशीन के ऊपर प्रिंटेड हो, ठीक है, कार्टून्स है उसके ऊपर प्रिंटेड हो, बॉक्सेस के ऊपर प्रिंटेड हो, ऐसा भी होता है, और एनी अदर मीडिया। और जब आप फिजिकली एग्जामिन करते किसी एसेट को, जब आप किसी रिकॉर्ड या डॉक्यूमेंट को स्टडी करते हो वो भी इंस्पेक्शन है, और जब आप किसी एसेट को एग्जामिन करते हो वो भी इंस्पेक्शन है। उसमें कुछ भी ड्रॉबैक वाली बात लिखी हुई नहीं है, ऑब्जर्वेशन में ही थी।
ठीक है, यहाँ पे हम इंस्पेक्शन को बहुत डिटेल में लेटर देखने वाले हैं, इसके बाद ही है। इंक्वायरी में भी सिर्फ इतना लिख दो अभी लेटर, ठीक है, क्योंकि उसमें हम समय डालने वाले हैं। लेटर लिख दो बस नीचे, अगर आप देखोगे तो नीचे इंस्पेक्शन और इंक्वायरी डिटेल में आता है, वहां पे उसको और पढ़ लेंगे। रिकैलकुलेशन क्या होता है? बहुत सिंपल, जो कैलकुलेशन मैनेजमेंट ऑलरेडी कर चुका है, ऑडिटर इंडिपेंडेंटली उसको फिर से कैलकुलेट करता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? रिकैलकुलेशन। एग्जाम्पल में बहुत सारे एग्जाम्पल आप दे सकते हो। फिक्स एसेट में डेप्रिसिएशन होता है, उसको फिर से निकाल लो, वो क्या हो गया? रिकम्प्यूटेशन। आपके इन्वेंट्री में कॉस्ट निकलती है, उसको फिर से निकाल लो, वो क्या हो गया? Recomputation and so on. Reperformance, जो काम जनरली कौन करता है? मैनेजमेंट और अकाउंट की टीम, वो काम आप फिर से परफॉर्म करो, वो क्या हो गया? Reperformance. Listen guys, analytical procedure यहां पे बिल्कुल वहां पे लिखो डोंट रीड राइट नाउ। ऐसे 520 में हम इसको ब-, अभी बिल्कुल भी ना पढ़े, कुछ भी पल्ले नहीं पड़ेगा, कुछ भी अगर कुछ भी नहीं समझेगा कि लिखा क्या है और क्यों लिखा हुआ है। अपन ने अभी एकदम सिंपल मतलब देखा, क्या मतलब देखा? कंपेयर करना। अरे क्या करना? कंपेयर करना, किससे? पिछले सालों से और दूसरों से। तो बहुत कुछ सीखने को मिलता है, गलतियां भी मिल सकती है। ये भी सर आप इसमें सब में, हाँ, क्योंकि सबके ऊपर एक एक ऐसे है, बिल्कुल ऐसे 505 लेटर बाद में पढ़ने वाले ये सब। टर्म audit प्रोसीजर, ये बच्चों को term audit procedure in general means performing any audit activity, performing any audit related activity, depending on context it may mean following. देखो एक बात सिंपल रखो, ध्यान दो guys, it is not law. Law में आपके बहुत फिक्स चीजें चलती है, बहुत ज्यादा फिक्स की इस वर्ड का यही मतलब होगा। audit में ऐसा नहीं है। देखो इसमें इसलिए थ्योरी इज आर्ट, जो प्रैक्टिकल और बहुत कट्टू कोट बच्चे चलते हैं ना, उनको प्रैक्टिकल में बहुत मजा आता है, लॉ में बहुत मजा आता है। थ्योरी इज एन आर्ट, हम एक मोटा मोटी कॉन्सेप्ट समझा रहे हैं। अरे मोटा मोटी क्या समझा रहे हैं? कॉन्सेप्ट कि भाई audit क्या होता है, audit में फ्लो क्या होता है, audit में प्रोसेस क्या होता है, अलग-अलग फेजेस क्या होते हैं, पहले कौन सी एक्टिविटी करते, बाद में कौन सी एक्टिविटी करते, कैसे आगे बढ़ते, कैसे इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते, एक मोटा मोटी क्या है, फ्लो है। अब आप कोई बहुत टेक्निकल वर्ड, अब audit प्रोसीजर कोई टेक्निकल वर्ड नहीं, उसका सिंपल मतलब है audit में जितना भी काम कर रहे हैं हम लोग वो क्या है, audit प्रोसीजर।
Audit
लेकिन कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से कभी वो ऐसा बोल रहे हैं कि भाई आप बताओ पहले क्या परफॉर्म करते बाद में क्या परफॉर्म करते, तो आपको समझना है, अच्छा पहले हम रिस्क असेसमेंट करते, पहले हम क्या करते हैं, risk assessment procedure, that is R A P. उसके बाद रिस्क मिलने के बाद further audit procedure, that is F A P. उसमें भी पहले टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स, उसके बाद सब्सटैंटिव प्रोसीजर, उसमें भी दो है, एनालिटिकल प्रोसीजर्स और टेस्ट ऑफ डिटेल्स। जब ऑब्जर्वेशन किया वो क्या हुआ, टेस्ट ऑफ डिटेल्स। डॉक्यूमेंट देखा वो क्या हुआ, टेस्ट ऑफ डिटेल्स। अरे yes no, okay. It may mean further audit procedure, RAP, FAP, it may mean different methods of collecting audit evidence. जब वो एविडेंस कलेक्शन की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, एविडेंस कलेक्शन की, उस कॉन्टेक्स्ट में अगर audit प्रोसीजर वर्ड यूज करेंगे मतलब वो क्या इंडिकेट कर रहे हैं, methods of collecting audit evidence. अरे क्या इंडिकेट कर रहे हैं, methods of collecting audit evidence. तो आप एक पत्थर की लकीर मत खींचो, पत्थर की लकीर मत खींचो, कॉन्टेक्स्ट किस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं, मोटा मोटी क्या पूछना चाहते हैं, उसके हिसाब से हम चीजों को इंक्लूड करेंगे। It may simply mean any activity in SA. So एक उस वर्ड को पकड़ के बैठने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए कुछ सुनाया जाए, ठीक है। ज्ञान, मैं वैसे एक और एक चीज सुनाता रहता हूँ कभी कभी।
एक्चुअली स्टोरी रह गई सर स्टोरी स्टोरी आप पर्सन की स्टोरी रह गई सर एक फ्रॉड
ओके
फ्रॉड is a story.
देखो, मैं ऐसा जो सुनाता हूँ, अभी मैं कुछ सुनाने वाला हूँ आपको, जो भी मैं सुनाऊं, ठीक है, सुनने के बाद मेरे को, हाँ, रोना मत, बुरा भला नहीं बोलेंगे, ठीक है। सुनने के बाद मेरे ऊपर कोई ओपिनियन नहीं बनाएँगे, करेक्ट। इसको सुनने के बाद घर पे जाके इसके बारे में घर वालों को नहीं बताएँगे। घर वाले समझ सकते हैं कि तुम पागल हो गए हो और बोलेंगे बस बेटा जितना सीए पढ़ा उतना बहुत है, ठीक है। अच्छा, जो सुनोगे हॉस्टल में जाके बिल्कुल मत सुनाना, नहीं तो तुम पिटोगे, बच्चे पिट के आते हैं। अभी मैं क्या, मैं तो प्रोफेसर आदमी हूँ, तो ऐसा कभी मेरे साथ होगा नहीं है भाई, आज तक तो नहीं हुआ, ठीक है। क्लास भी दिन में चल रहा है, कोई अंधेरा अंधेरा नहीं है, तो नहीं होगा मेरे को ऐसा लगता है, ठीक है। ओके चलो, और मैं किसी को भी सिलेक्ट कर सकता हूँ, सिर्फ लड़कों को ही सिलेक्ट करता हूँ, कन्याओं को नहीं। Very early in my teaching I understood कि कन्याओं को के ऊपर एग्जाम्पल नहीं करने का।
लड़के क्या रहते हैं, एकदम ही नालायक, इनकी कितनी भी बैंड बजा दो, ये एकदम मैं तो पॉपुलर हो गया बोले, ठीक है। अच्छा, लड़कों का और खास क्या है, एग्जाम्पल अपने पे बना, अपने दोस्त पे बना, दोनों में इक्वल मजा आता है उनको। खुद पे बना फिर भी मजा आते, दोस्त पे तो और मजा लेते। लड़कियों का ऐसा नहीं है सर, हमारे ग्रुप पे आपने इतने एग्जाम्पल हैं, उनके ग्रुप पे आपने दो ज्यादा एग्जाम्पल, अरे पागल हो गए, कौन गिनता ये सारी चीजें, ठीक है। और थोड़ी खिंचाई हुई तो थोड़ा बुरा भी कभी नहीं, इट इज गुड, सेंसिटिव रहते थोड़ी लड़कियां, सेंसिटिव
जिनको समझता नहीं ना कॉन्सेप्ट।
तो क्या बोलते, सेंसिटिव है। अच्छा अच्छा ओके। तो और कमजोर दिल वाले नहीं सुनेंगे, ठीक है, थोड़ा शौक लग सकता है। खिड़की दरवाजों से दूर रहेंगे, कूदने की कोशिश भी नहीं करेंगे, ठीक है सर। बस माहौल ही बनाओ तुम, माहौल ही माहौल, माहौल ही माहौल, माहौल ही माहौल बनाओ, मुद्दे की बात कुछ मत करो। सर आपका नाम? <laughs> अबे शर्मा मत चिकने। हाँ। तू सच बता, हर हफ्ते आके फेशियल करवाता क्या? हाँ शिवराज, भाई नाम इतना ऐसा शिवराज नाम है यार, शिवाजी महाराज पे नाम है यार तेरा, यार मैं ऐसे कैसे एग्जाम्पल, चलो जान दो। शिव, ठीक है, भगवान, ठीक है, इतना गंदा भी नहीं, ए इतनी मजे भी नहीं ले रहा। तो शिव क्या करता है, होनहार, बुद्धिमान, शक्तिमान। पहले कुछ लेने से पहले तारीफ कर देना। <laughs> श्री को बहुत मजा आ रहा है भाई। <laughs> नहीं, उसके, उसके लिए आज अपन शिव के मजे लेंगे। तो शिव होनहार, बुद्धिमान, शक्तिमान और बहुत धार्मिक आदमी। धार्मिक आदमी धोती पहन के चल रहा है, ढीली भी है धोती, <laughs> कभी भी चीरण हो सकता है। <laughs> ना तो कोई बात नहीं, तू लोड मत ले। तो शिव, अब सुनो सिचुएशन को समझो। तो शिव ठीक है तीर्थ यात्रा पे है, और तीर्थ यात्रा पे है नंगे पाँव, ठीक है, हाँ अब उसको एक बहुत बड़ी गुफा क्रॉस करनी है, ठीक है, इट्स ऑल डार्क देयर, ठीक है, कांटे है, बिच्छू है, जहर है, सांप है, और इट्स ऑल डार्क, जान जा सकती है, मतलब ही कैन डाई, ठीक है, बहुत ही बहुत सेंसिटिव सिचुएशन है, बहुत प्रॉब्लम है। अब प्रॉब्लम यह है कि ठीक है, ही इज नॉट, मतलब अब क्रॉस करना, इट्स ऑल डार्क, तो अभी कैसे क्रॉस करना, करेक्ट। तो इसके पास, अच्छा किसी को पता होगा तो पोपट नहीं करेंगे, नहीं तो अगली बार मैं बैठ में जाऊंगा, तू मत बता, देख तू हाथ रेज, हैंड रेज किया। तो शिव अभी धोती पहन के वहां पे खड़ा है, उसको क्रॉस करना है, और उसके पास में सिर्फ एक दस रुपए की नोट है, वो भी पुरानी फटी हुई है, ठीक है, तो वो कैसे क्रॉस करेगा? मैं पहले ही बता दूं, वहां पे कोई पानठेला नहीं है कि वहां से वो लाइटर, दस रुपए में लाइटर आता भी नहीं मेरे ख्याल से, आता क्या भाई? कितने का आता लाइटर? माचिस आती, देख देख ये माचिस वाला है, और लाइटर पच्चीस का आता, कौन बोला रे? हाँ
बीस पच्चीस लड़कियां बता रही
बीस पच्चीस, बीस पच्चीस। भाई लड़कियां बहुत आगे आजकल। मैं पान ठेले पे मैं पान बनवा रहा, बस कन्या ही वहां पे दो तीन डब्बे सिगरेट के, मेरे को एकदम इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आ गया। <laughs> मैं बोला अपन तो कुछ कर ही नहीं रहे जीवन में। ध्यान देंगे नाउ, ऐसा भी नहीं है कि हैप्पी डेंट खा लेगा और लाइट आ जाएगा, ऐसा भी नहीं है। तब वो क्रॉस कैसे करेगा? जगत, हाँ सस्पेंस, चलो कैसे करेगा cross? How will he cross? जीवित कैसे रहेगा? चलो मैं बताता हूँ। कमजोर दिल वाले खुद को संभाल लेंगे। अच्छा, बहुत से लोगों को एक बार में समझ में नहीं आता। कुछ लोग हंसते क्योंकि मैं हंस रहा पहले देखते, फिर कुछ लोग हंसते बाजू वाले को देख के, फिर उनको घर जाने के बाद समझ में आता था क्या, फिर वो फिर से हंसते एक बार, फिर सोने से पहले फिर से हंसते, अभी मेरे को नहीं समझा था। <laughs> रे बैठ जा बेटा, गार्डन थोड़ी है, ठीक है। नाउ लिसन, बहुत आसान है, सुनो अभी क्या करेंगे अपना शिव, अपना अंगूठा लेंगे, अंगूठा लेंगे और एक कांच का टुकड़ा या पत्थर लेगा, उसको कट करेगा, उसमें से खून निकलेगा। राइट हैंड पे दस रुपए की नोट रहेगा और पूरा खून उसको लगा देगा। Now Shiv can very comfortably cross the tunnel, कोई प्रॉब्लम नहीं है, he can do that very easily. क्यों सर? अरे अब उसके पास में लालटेन है।
आत्महत्या मत कर। नहीं, जा, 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 जा। सिर्फ कूदना मत। बाप रे, बोले क्या था ये, मैंने बोला था पहले। अच्छा, कु- तुझ्यासाठी ठेव, गरज नाही। कुछ, कुछ लोग, अच्छा कुछ लोगों को समझ में नहीं आया अभी भी, कुछ लोगों को समझा ही नहीं कि हुआ क्या है। मैं बता था कसम से 30% जनता जिनको समझ में नहीं आता, करेक्ट, कोई बात नहीं। लालटेन किसी को नहीं पता होगा तो हिंदी में लाइट लैंप होता है, लैंप। इसको मैं बोलता हूं जहर, इसको बोलता हूं जहर, क्योंकि मैंने रियलाइज किया to kill one frustration you need one more. पढ़ाई, जब पढ़ाई का फ्रस्ट्रेशन बहुत बढ़ जाता है तो आपको और एक फ्रस्ट्रेशन चाहिए, तो फिर आपको लगता है इससे तो पढ़ाई अच्छी है, पढ़ लो। सही में अगर आपको लाइफ में प्रॉब्लम सॉल्व करना है ना, you jump into a bigger problem. हाँ ठीक है। सपोज आपको, आप थोड़ा सा गिर, आपको कुछ स्क्रैच हो जाएगा, थोड़ा खून निकल रहा है, आपको लगा कितना दुख रहा है, फ्रैक्चर हो गया, ये भूल जाते आप। सर ध्यान देंगे, नाउ लिसन, नहीं नहीं, एक ही रहता है, या तो ज्ञान या तो जहर। प्लीज घर जाके नहीं सुना है, और हॉस्टल में तो बिल्कुल नहीं। ओके ध्यान देंगे, नाउ लिसन, ओके ध्यान दीजिए, नाउ लिसन। अब अपन, क्योंकि मैं ऑनलाइन वाले स्टिकर भेज भेज के पागल हो गए, मर जाऊंगा, उल्टी आ रही है बोले, उल्टी आ रही है बोले, ये सब काल्पनिक है, इसका वास्तविकता से कोई संबंध नहीं है। ध्यान देंगे, नाउ लिसन। उसके वो स्ट्रेटेजिकली प्लेस था वो, क्योंकि अभी हम असर्शन का और मतलब देखने वाले हैं। नाउ लिसन, सब लोग ध्यान से भी देखिए। जो अपने इनिशियल क्लासेस है वो बहुत अपन प्यार मोहब्बत से कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी को खोलते जाएंगे। जितनी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी खुल-, अपनी खुलती जाएंगी, आगे अपनी स्पीड बढ़ती जाएगी। Now listen, now carefully, this is very important to understand this concept. आइए लिखिए मेरे साथ साथ। ऑनलाइन बोल रहे मोए मोए हो गया मेरा, बोले सर इतना गंदा था, बोले ये इतना गंदा था कि क्या ही बताओ कितना गंदा था। ओके नाउ लिसन, Now listen, कोई मुझे बताएगा कि इंग्लिश में एक वर्ड आता असर्ट, कभी सुना है आपने? असॉल्ट नहीं, असॉल्ट मतलब धुलाई करना, मारना पीटना। असर्ट, कोई मुझे बताएगा असर्ट का मतलब क्या होता है? हाँ, कोई मुझे बता सकता है असर्ट? अबे इतनी इंग्लिश तो थोड़ी थोड़ी तो आती होंगी। असर्ट मतलब बराबर।
ये वर्ड नहीं आता।
असर्ट, असर्ट कभी सुना नहीं क्या असर्ट? <laughs> कौन से स्कूल में थे? पहले आप कौन से स्कूल में थे? <laughs> फिर तो वहाँ तो और भी बेटर और होना चाहिए। कॉन्वेंट स्कूल में होंगे ना यहाँ पे कोई? ओके, हाँ, कॉन्फिडेंस। टू असर्ट मतलब टू से समथिंग कॉन्फिडेंटली। यहाँ बराबर है। टू असर्ट मतलब to से समथिंग कॉन्फिडेंटली। असर्शन पे डिस्कशन कर रहे हैं। असर्ट टू से समथिंग, अरे एसेट नहीं रे बाबा, to say something confidently, to say something confidently, उसको हम बोलते हैं असर्ट। ठीक है, नाउ लिसन। अबे जहर मिला काफी नहीं किया। <laughs> बोले, बोले मेरे पे एक मेहरबानी करना कि फिर से जोक की मेहरबानी मत करना। <laughs> उसको इतना खतरनाक शौक लगा लाइफ में, बोले मैं इतना गंदा नहीं सुन सकता।
यही है,
बोले नहीं, हर दो तीन दिन में एक हाथ रखेंगे।
यही है।
ठीक है, मेरे पास 700 का लिस्ट है पूरा। अगर किसी को मैंने किसी ने सारे सुन लिए तो फिर ठीक है। So by the end of the subject आप लोगों की क्रिएटिविटी इतनी बढ़ जाएँगी, आप कुछ भी सोच सकते हो। You can think anything, your creativity will increase. ध्यान देंगे, चलो लिखो वहाँ पे टू से समथिंग। Now listen, अब इसका ब्रॉड मीनिंग मैं बता रहा हूँ। All the information given by management Through financial statements. Management financial statements बनाता है, वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट से जितनी भी इंफॉर्मेशन आ रही है, जितनी भी इंफॉर्मेशन हमको मिल रही है, जितनी भी इंफॉर्मेशन इज कॉल्ड असर्शन। उसको असर्शन, जितनी भी जानकारी मिल रही है हमको असर्शन, क्योंकि मैनेजमेंट उसको बनाता है, उसको हम मैनेजमेंट असर्शंस बोलते हैं। कुछ लोग इसको फाइनेंशियल स्टेटमेंट असर्शंस भी बोल सकते हैं। मैनेजमेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट के थ्रू पूरी दुनिया को इंफॉर्मेशन दे रहा है, कुछ बातें बता रहा है, तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट से मिलने वाली जितनी भी जानकारी है दैट इज कॉल्ड असर्शंस। क्योंकि मैनेजमेंट उसको बना रहा है तो उसको हम क्या बोलते हैं? मैनेजमेंट असर्शंस। और उसको और क्या बोलते हैं? Financial statement assertion. For example, अगर बैलेंस शीट पीएनएल आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में लिखा है कि भाई कंपनी का टर्नओवर हजार करोड़ है, ये इंफॉर्मेशन मिल रही है, दैट इज असर्शन। वहां पे वो लोग बोल रहे हैं कि हमने पचास करोड़ का प्रॉफिट कमाया, दैट इज अ असर्शन। वो बोल रहे हैं हमारे एसेट्स के ऊपर चार्ज है, दैट इज अ असर्शन। वो ऐसा बोल रहे हैं कि हमारी कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी है पांच करोड़ की, तो दैट इज अ असर्शन। फाइनेंशियल स्टेटमेंट के थ्रू जितनी भी इंफॉर्मेशन वो दे रहे हैं उसको हम ब्रॉडली क्या बोलते हैं? असर्शन। ये उसका ब्रॉड मतलब है, दैट इज असर्शन। नाउ आगे आइए, अब उसका स्पेसिफिक मीनिंग। अरे टाइम हो गया आज, अरे यार पता ही नहीं चला कब हुआ। अरे ओके, इसलिए लोग इतने बेचैन हो गए और ऐसे कैसे तू हमारी जान ले रहा बोले। चलिए ध्यान देंगे, आज का ऑडियो आएगा, आज का ठीक है जितना आ गया उस आज का डीपीक्यू भी आएगा, ठीक है, आंसर कैसे लिखना है वो भी आएगा। चलिए आज के लिए इतना काफी है। Bye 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 bye.